हां सीधा फैक्ट्री आ जाना मैं आर्ली माउनिंग वहां पहुंच जाओंगा हुँ हुफ माल जल्दी से जल्दी मुंबई पहुंच जा इस बात की टेंशन हो रही है ये भी ज़रूर है वो भी ज़रूर है सब कुछ ठीक हो रहा है जोई फिर टेंशन की क्या जरूरत है ये सब मेरी जिन्दकी का हिसा रहा है न कल सुबह होते ही देवसन से माल भी मंगवाना है वो भी एक टेंशन है इन दो सालों में चार करोड का टन ओर हो गया है अनु सुनो इतना रुपया गिनते गिनते मर जाओ जोई जरा न्यूस देखो कल से हर्टाल है ये भगवान कल हर्टाल है आवाज कुलो ना और आई पी नेता प्रकाश जैन और एडीबी के नेता संजय की रश्टाचार के आरोप में गिरफ्तारी के बाद कल देश पर में हर्टाल का आवाहन किया गया है जिससे जनता सहमी अच्छा बताओ मैं क्या करूँ समझ में नहीं आरहा है अगर कल माल ही मंगवाता हूं तो देश इंका अधेश का करेगा मैं इसी वक्त फैक्टरी जाओं क्या जो है अभी फैक्टरी जाने से क्या फाइदा यहां मेटकर क्या मिलेगा डेड़ साल की महनत पर पानी फिर जाएगा लेकिन यह सब तुम नहीं संजोगी मैंने कितना खून-पसीना बहाया है तुम तो स्रिफ एंजॉय करने में बिजी पता नहीं गाड़ी की चाबी कहा है मिली नहीं रही है कहा है तुम नहीं चाहते कि मैं इसब करूँ तेरी तो यह गाना हमेशा के लिए बंद कर दूँ तेरा मेरे गाने से दिक्कत है आज तुम इसकी टांक तोड़ दूँगा जॉय भाई सुनने में आ रहा है कि हड़ताल तो काफी भैंकर होने वाली है तो मैं क्या करूँ मैं भी मर जाओं क्या बॉस मैं भी इस गाड़ी के तरह मशीन हूना क्या करूँ कल हरताल ना तो गाड़ी के तरह मैं भी नहीं ले माला यह गाड़ी ही मेरी रोजी रोटी है तो कल इसके साथ मेरी भी हरताल अगर यहां ग कॉन बात कर रहा था ओहा वही गरीब लड़का ज़हा है क्या का फोपट ज़फ अहामें पोपट ज़ोई नहीं घरीब ज़ॉयम तो मैंने तुम्हारे अकाउंट से पांच हजार उपए अपने अकाउंट में ट्रांसवर कर ली हैं ये तुमने क्या क्या जोई वो पैसे मैंने घर के किराए के लिए रखी थी कोट टाइम से कमाल का सामान हमारे शहर में आ रहा है मजाक मत करो जोई अरे ज़र सुनो तो किराय देनी की तारीक से पहले मैं तुम्हें पैसा वापस कर दूँगा तब तक मुझे अपनी तंखा मिल जाएगी तो तुम्हारा प्यार इसलिए था है ना देखो कहे देता हूं मेरे प्यार पर उंगली मत उठाओ तुम मा कुछ अलग करने की सोच रहा हूं शुरुवात में थोड़ी मुश्किल होती है लेकिन देखना तुम ये ये बुरा वक्त भी बीच जाएगा देखना हमारी पुन्यालन अगरबत्ती लोगों के घर घर में पहुँच जाएगी काफी टाइम से मैं यही बात सुनती आ रही हूं बैंक से कुरियन सर ने तुम्हें फोन किया था जोई तुम उनका फोन क्यूने उठाते हो अरे वो आदमी है ना ठीक नहीं है पिछले चार मेने से अपनी एमाई मांग रहा है यहां कोई किसी को सपोर्ट ही नहीं करता जैस सब कुछ शांदार थारीके से हो गया तुम्हारी अगरबत्ती सच में कमाल की थी खुश्मू भी अच्छी थी उससे घर के मच्छर भी भागे बात यह शांता बहन हम अगरबत्ती बनाने के लिए उच्छे तकनीक का प्रयोग करते हैं अच्छी बात है फिर पांच-छे प मरी नहीं है हाँ यार तो दिन भर खेलते ही रहता है जोड़ो ना क्यों के मूला ना तो जड़े चमन जरा एक तर फट जाओ तो मैं निकल जाओ बीच रास्ते में बटके खेल रहा है काम नहीं है कि हाथी के गुबर के बिना ये कर भी क्या सकता है सारा का सारा दिन गेम खे जरा चावी दो तुमझे यह लो महां से पूरे पांसर रुपे लेकर इसमें पेट्रल भरवाया है ताकि अलूर जाकर लड़की देख सकू मैंने कहा था कि जॉय भी आनी वाला है आज दोपर को महां जाना है तुमारे पास वो लिस्ट है ना हाथी का गोबर कहा मिलते है इ इसमें किसी भी हाथी के माली का नाम ही नहीं मिल रहा है आज भी हमें उनी के पास जाना पड़ेगा जिन्हों ने हमें भगा दिया था अभी तक वो लोग इसे तुम्हारा गिफ्ट ही समझ रहे है देखो जॉय भाई मैं इसका पिछले दस सालों से इंतिजार कर रहा था इ आप तो बड़े लोग भी गाड़ी हुद चलाते हैं ड्राइवर बाजू में बैठा रहता है चल अंदर बैठ जा मंद करता गाड़ी रिवर्स लेके इनको कुछ अलतो हूं चलो अच्छा हुआ हमारा अवारा मालिक चला गया वो तो गया हम लोग यहां क्या कर रहा है चल है भगवान लोगों के दिमाग में यह बात फिर से डाल दो है सुन यह ले उसे अच्छे से लालज देना अच्छा यह तेरी शादी के लिए है और यह हमारी फैक्टरी के हाथी के जो मालिक है उनके लिए है सिर्फ बीस रुपे इतने में क्या होगा भाई अरे उसे पैसों मेरी अंतरात्मा केरी हमारा अच्छा वक्त शुरू हो गया है पहले उस लड़की से मिल तो लेते हैं मैं अपना आधा कॉंफिडेंस गवाना नहीं चाहता तूने उसे पांच-छे बार पहले नहीं देखा किया इस बार ममी पापा को साथ ले जाना था असफलता से सीखना चाहिए हमेशा ये शादी भी कोई इत्ते फाक से नहीं हुई है जो होने वाला होता होकर रहता है अब देखो ना मेरे साथ भी तो यही सब कुछ हुआ है वो जो लड़की थी ना आज वो मेरी बीवी है अनू जब मैं डसवी क्लास में था ना तब ही मेरी मा मर गई थी उसके अगले साल ही पापा भी चले गए अगर हमारी शादी के बाद भी तुम नौकरी करना चाहती हो तो बहुत अची बात है क्योंकि मैं अपनी नौकरी से स्थिफया देकर फ्यूचर में खुद का बिजनस प्ल अजर आपनी हाइड देख लेते हैं तुम्हारी कितनी है फाइव नैन यहां कड़ी हो सकती हो यहां पैर रखो अब जोड़ी अची लग रही है अब इसमें क्या थ्रिल है कि पूरी जिंदगी एक ही काम करते रहो और एक ही तरह की जिंदगी जीते हुए निकल लो यहां से हमें अपनी छाप छोड़ना चाहिए है न और हाँ शादी के बाद तुम्हारे पास दो अप्शन होंगे या तो तुम बहुत बड़े बिजनसमेन की पत्नी बन कर रहोगी नहीं तो एक आवारा इंसान की पत्नी बन के जीना पड़ेगा इन दोनों में से एक तो होता ही है अगर तुम्हें कोई ऐसी जिंदगी बितानी है जिसमें तुम्हें कोई रिस्क नहीं लेना है तो फिर किसे और को सेलेट कर लो मैंने अभी से सारी चीज़ें तुम्हारे सामने रख दिया है यू जिस रिलाक्स एंड थिंक और लेट मी नो देटेटियल्स अब बहुत बड़े जीनियस हो जोई भाई आकिर में इसने रिस्क लिए और मुस्से शादी कर ली उसी रात मैंने उसे सारी बात बता दी और उसे अंधेरे में नहीं रखा सब को ऐसा ही करना चाहिए बिलकुल सही का तू भी जा और उसे साफ साफ बता दे कि मैं पुन्या अब बिल गेट्स कौन सा ज्यादा पड़ा लिखा उससे क्या फरक पड़ता है और वो फेस्बुक जिसने बनाया क्या नम मार्क सुकंबर्ग हाँ जो भी नाम है उसने भी पड़ाई बीच में ही छोड़ दी थी हाँ चला बाजा कारम बैट कॉलिज में पढ़ने को नसीब चाहिए एक बात याद रख अपने नसीब पर भरोसा है तो शादी में दहज लेने की भी कोई जरूवत नहीं है क्योंकि जो होना है वो होके रहता है यह कैसी बात हुई जोए भाई अनू बहन के पिता पी ड़्यूडी से रिटाइर हुए हैं उन्होंने तो बहुत सारा द फिर में मुझे उसका चेहरा दिखता है जोए थकोलकरन, MBA, MSW, MS Psychology बाकी सब तो समझ में आया मगर इस तरह से एक बेकार सी चीज यानि हाथी के गोबर से अगरबत्ती बना लेना ये बात मेरे पल्ले नहीं पड़ी हां अरे मेरे पास पूरी टेकनालोजी है क्रिश्णा भाई इसका पूरा प्रोसेस होता है पहले हाथी का गोबर लेकर उसे फैला कर सुखा लेते हैं फिर उसके टुक्रे टुक्रे कर देते हैं उससे अगरबत्ती बना कर पैक कर देते हैं श्रेलंका में जो लार्ज स्केल प्रडक्शन है ना, वो भी बिलकुल ऐसे ही होता है, आपके पास ऐसा आइडिया लेकर आज तक कोई नहीं आया होगा, मैं पहला आदमी हूँ पर जो आए अगर इस आइडिया से अगरबत्ती बनाएं, तो उसकी खुश्बू कैसी होगी, बिलकुल सही सवाल, बिलकुल सही सवाल, इसलिए मैं अगरबत्ती लेकर आया हूँ ये है हमारा हीरो, जला कर दिखाऊं कुश्बू तो शानदार है, जोए अब ये बताओ कि इस बिजनस में तुम्हें कितना फाइदा होगा, हाँ, ये भी एक सवाल है जिसका मुझे जवाब देना होगा, केवल इंडिया में ही चार हजार करोड का अगरबत्ती का उद्योग है, लेकिन एक बात बताओ, हम केव की पूरे वर्ड में है, अमरीका में रहने वाले इंडियन, दुबाई के इंडियन, लंडन के इंडियन, सब के दिलों में यादें तो यहीं की होती है न, जब भी कोई हिंदू मंदिर में जाता है, तो सब से पहले यही अगरबत्ती भगवान के सामने लगा कर नमन करता है इसके बिना क्रिश्चन का अंतिम संस्कार भी नहीं होता है मुसल्मान लोग भी अपने पीर के पास यही अगरबत्ती लेकर जाते हैं आपको पता है मैं आप सब पैसा बिलकुल नहीं मांग रहा हूं मैं तो सरफ हाथी का गोबर मांग रहा हूं और वो भी सर्फ तब तक जब तक कि यह केस खत नहीं हो जाता मानवता के नाम पर दे दो ना जैसा कि आप करते हैं जी भी भाई और जेटन के साथ हाँ हाँ भाई अरे तुम इसके बारे में कुछ और सोचो अगले साल के तेवार के लिए मेरा हाथी वहाँ जाएगा यह कटालन का वचन है हाँ मैं बस पहुंची रहा हूं सब देख लूँगा अपने लेटर पैड में जो बतायों वही लिखना हाँ कोट में फाइदे मन रहेगा भाई भाई ठीक है भाई फिर मिलेंगे हाँ बिल्कुल तुम्हें किसने कहा कि साथ है मैंने उनसे ऐसा नहीं कहा था फिर मैं उससे पैसट दूंगा मुझे हाथ ही चाहिए मैं पहुंच गया हूं तुम तो दस बजे आने वाले थे अब आ रह चाहता हूं लेकिन पहले जरा एक नजर तो डालिये इस पर जरा गार से देखिए यह हमारा नया बिजनिस आइडिया है जब यातरी इसमें बैठेगा न तो उससे बहुत ही मज़ा आएगा वो मैगजिन पढ़ते हुए सॉफ्ट ड्रेंग पिएगा तो वो क्या करेगा आज रिक्षा मार्केट में उतारेंगे उन्हें रेल्वे स्टेशन के सामने खड़ा करेंगे और आटो की तुलना में सिर्फ वन थर्ड के राय लेंगे इसके बाद यह होगा कि हमारे विरोधी भी इस फील्ड में कूत पड़ेंगे फायदा कम हो फिर भी हम यह करेंगे श इसके बाद आपका नाम चारों तरफ चा जाएगा मुनाफ़ा आएगा वो अलग अगर हम इमानदारी से काम करें तो उसूलों के हिसाब से भी हमें धेर सारा मुनाफ़ा मिलेगा फोकस ऑन यो वार्क, फगेट दर रिजल्ट, इटिल हैपन भाई उसके बाद क्या हुआ अरे उसके बाद मैंने लगभग पास सो रिक्षे बनवाए और सब के सब कबार में पिछने पड़ गए पर ऐसे कैसे उसने कहा था इसका मार्केट सिर्फ त्रिसूर केरला और भारत में ही नहीं बल्कि कई देशों में होगा यूगांडा तक क अनू काओ जो अरे तुम यहां बैठी हो मैं फैक्ट्री से निकल कर तुम्हें लेने तुम्हारे आफिस गया था बता देती ना कि तुम सीधे घर आ गई हो मैं वहां इंतजार तो नहीं करता तुम्हारा कोई बात नहीं आम ए तुम्हें आराम की जर्वते पैर को ऐसे ही आरो सुनो मैं तुम्हें एक बड़ा सप्राइज देने वाला हूं कैसा सप्राइज तुम्हें मुझे एक सप्राइज दिया उसके बदले में मैं भी दूँगा तुम्हें जोय तुम क्या कह रहे हो कंग्रेट यूलेशन एन सेलीब्रेशन एन इमेजिनेशन पहले बताओ तो सही हुआ क्या है आ सब बताऊंगा लेकिन पहले तुम ये मिठाई खाओ एक महिने से मैं देख रहा हूं कि तुम्हें कोई न कोई तकलीफ जरूर है तो मैं पता है आज के दिन का मैं कितनी बेसबरी से इतिजार कर रहा था बिलकुल सच कह रहा हूं मैं ये लो खाओ मुझे एटरा गंटे काम करना पड़ता है आफिस में महीने का टागेट पूरा करने का टेंशन रहता है तुम ये कभी नहीं समझ सकते जोए तुम भी कहां समझ भाई मैंने इतने सारे सपने देखे उनका क्या आगे से ऐसा मत कहना आज मैं सिर्फ तुम्हारी वज़े से ब मतलब मुझे ही कमाना होगा तुम्हारे अकाउंट में पैसे डाल दूंगा लेकिन तब तक जरा रेस्ट कर लो जो चोटी मोटी नौकरी कर रहे थे वो भी छोड़ दी उसे छोड़ने से क्या मिला कम से कम घर खश तो चल रहा था ये बात तो सही है जोई भाई हा तो मैं कह एक मिट मैं तुम्हें देखा लो तुम्हें रेस्ट करो अनु भेन का मूर ठीक नहीं लग रहा है आपको दिक्कत तो नहीं है ना इसे अंकल वो इतना गुसा क्यों रही थी सब ठीक है ना जखो एशा है खुशी के कारण जरा अंदर से गुसा फूड गया गुसा फूड अरे गुसा इतना था कि नारियल भी नहीं लिया अचा शिनु फर्स्ट नाइट को मैंने के सामने के अशारत रखी थी पता है तुम्हें या पता मैंने का था जब हमारा पहला बच्चा हो तो हमारी बैंक में कम से कम एक करोड बैलेंस होना चाहिए ये मेरा फाइनल आप अनुदीदी को जिसके बार में बता रहते ना मैं उसको पसंद करता हूं उस पर नजरे तेरी और नहीं तो गया नारिया लेते डर कर रोने लगी थी नसीब खराब था कि लड़की के बाप को में इंप्रेस नहीं कर पाया कोई बात ने तेरे पास टाय में अभी वरक आउट नहीं होता है तो हम दूसरी शादी भी कर सकते हैं क्योंकि तब हम जवान होते हैं सुन्जरा ये सीक्रेट किसी को बताना मत नहीं तो लोग तुझा पागल समझेंगे अनु डालेंग तुमारे पास 200 रुपे मुझे चाहिए अभी तक लड़वाले को पैसे नह कौन है सुधाकर हो क्या नहीं मैं हूँ गिरी बहन इतने अंदेर में क्या कर रही हो तुम हो अभी कैसे आना हुआ जॉय बेटा इसी वक्त तो वकिल साहिबा से अच्छे से मुलाकात हो सकती है कहां है वो अभी तुव फिल्म देखने गई है थोड़ी देर में आ जाएगी अकेली गई है हां हां मैं भी जाने वाली थी पर उसने मना कर दिया अगर उसके साथ मुझे किसी ने वहां देख लिया तो उसकी बेज़ती हो जाती ना अगर तुम्हें वकिल साहिबा नहीं लेकर गई तो तुम्हें अकेले ही चले जाना शाहिए था चलो अब नीचे उतर जाओ बहन यह सब करने की उम्र नहीं है आपकी आराम से उतरना जीते रहो बेटा यह पकड़ी है तुम ही से ठीक कर दो कबसे इसके लिए परिशान हू बहुत अपिसोड हो गए ना उसके आज कल मैंने वो सीरियल देखना ही बंद कर दिया वो लोग एकी चीज को बार बार घुमा फिरा के दिखाते रहते अच्छा बस रात में समाचार देखती हूं और दिन में विधान सवा में बहस होती है उसे देखती रहती हूं तुम्हे अरे यह से आ रही है ने केसा बैटार है अरे बॉस तुम अरे तुम मुझे बॉस क्यों कह रही हो सणाय की वकील साहिवा कोई फिल्म देखने कहीती मुझे तो याद नहीं के मैंने आकरी बार का BIG मा कहती है मचले और सबजी साथ में नहीं खाना चाहिए तुम लोग भी करने लगे मचली को तो फैक्टरी में पकाना चाहिए था मैं भी है ना मचली वगरा सब फैक्टरी में पकाता हूं यह देखो यह एकदम फ्रेश वजटेबल है कोई दवानी चिटकी नहीं अब इन्हें समझाओ ना गरी बहन वाकिल साइबा कहती है किस जिंदगी में सिर्फ पैसा ही इंपोर्टन्ट है और कुछ नहीं आप सब्सक्राइब यह तुम्हारा दोस्त है बेटी मा तुम अभी अंदर जाओ ना मैं बात कर लूंगी ले जाए सेंदर मुझी यह सब्ची नहीं खानी आप ले जाए सेंदर पता नहीं इसका क्या होगा वकिल साहिबा मेरा बुरा वक्ट चल रहा है मेरा भी वो कमख थामस को भी अभी ही आना था जब से आया है तब से हाथी के मालिक और उनका संग एक जुट होगा अच्छा हुआ जरा इधर देखिये न कल वकिल साहिबा को कोर्ट में चलना पड़ेगा बाकी के फीस में जल् थोड़ी किया था वकिल साहिबा को यही तो साबित करना है और उसके लिए फीस के बदले में मैं पुन्याले नगरवत्ती से जो मुनाफ़ा होगा उसमें से शेयर दूँगा और तब तक हम भूके मरते रहें ऐसा कुछ को हो जो संबह हो सके इसकी तो मन कर रहा किसका गला कोई बात नहीं अगर वकिल साहिबा कल कोट नहीं जाएंगी तो मैं आत्मात्या कर लूँगा क्या कहा कुछ नहीं आत्मात्या की बात कर रहा था बट आइविल डू देखो तुम बहुत बड़े ड्रामे बाज हो मुझे अच्छे से पता है मैं भी देखती हूँ बहुत हो गया मैं इससे जादा आप नहीं सुन सकता चलो यह बताओ कि कौन से फिल्म देखने गई थी तुम से क्या मतलब तुम अपनी ये सबजी उठाओ और निकल लो यहां इस समय कटगरे में जो खड़े हैं उनका नाम दिनेश है ये बताइए आपको उन्होने किस गाल पे मारा बताएए किस गाल पे मारा बाए गाल पर देखा यूर उनर पुलिस चेटमेंग में इन्होंने कहा कि दाए गाल पे मारा गया था प्लीज सी इस समय जो मुझे दिख रहा है उसे ढखने की बहुत ज़रूरत है साइलेंस दाएं या बाएं कहीं तो मारा गया तुम्हें जी और आउनर ओके मिश्टर दिनेश को 2000 रुपे कमपनसेशन दिया जाए कीवल इतना ही ये सब बाते करके कोट का समय बरबाद मत करो नेक्स्ट केस केस नमबर 301 बटा 307 वादी जौएद थोकलकरन प्रतिवादी देवसन कमेटी के चेर्मेन रवी नायर हाजिर हो हां तो क्या कहना चाहते हो था कुलकरन मुझे थोड़ी बेचाई नहीं हो रही ये ओनर लेकिन मुझे यकेने किस केस में मैं ही जितूँगा ये सब्मिटिंग कुछ साल पहले मेरे क्लाइन जोई थाकोलकरन ने हाथियों के गोबर लेने का देवसन से पर्मीशन लिया था और ये कमिटी द्वारा दिया गया पर्मीशन लेटर है री सब्मिटिंग प्लीज सी यूर उनर इस पर्मीशन के सपोर्ट के बाद एक बहुत बड़ी धनराशी बैंक के तरफ से लोन के रूप में मिली थी जिससे मेरे क्लाइन जोई ने अपने पुन्यालन अगरबत्ती बनाने वाली फैक्ट्री में इन्वेस्ट किया था लेकिन उसके बाद इनकी कमिटी आई और बिना किसी कारण के पर्मीशन रद कर दिया इसका कारण है यूर ऑनर क्या कारण है ये के हाथी के गोबर से देवसन के के लिए पुन्यालन अगरबत्ती बनाएगा ये कभी नही से इस सब में मेरी क्या गलते है यूर पिछले देड़ साल से ये केस इसी तरह से खिशता चला जा रहा है मुझे आज फैसला चाहिए नहीं तो यहीं फासी पन अटक कर जान दे दूँगा यहां पंखा नहीं है यहां नहीं बाहर लटकूंगा बैक टू दपॉइंट उसी यह औब्यक्शन की बात क्यों कर रहे हो इसमें गलत क्या कहान इनोंने यह पुराना लेटर देवासन कमीटी की तरफ से है ना इसमें लिखा गया है कि अगर हम उसे हाथी का गोबर नहीं देंगे तो देवासन कमीटी उसके बदले में उस उतना रुप्या देने के लिए त अच्छा, ये कोट है, तुम्हारा घर नहीं है, हाथी का गोबर ही देना है, कुत्ते का गोबर नहीं। इसमें लिखे हुए शर्टों के अनुसार, अगले महिने की पांच तारिक से जॉय थाकोलकरण को हर हपते हाथी का गोबर देना ही होगा। आज के बाद हर सुमवार को जॉय देवासन के हाथी का गोबर ले सकता है, आप ऐसा फैसला कैसे ले सकते हैं। ले सकता हूँ, अब एक भी शब्द बोले तो जेल की हवा खानी पड़ेगी, ये मेरा फैसला है, नेक्स्ट केस। क्या अपनी बात पानेल होई बस्, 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 जल्दी कर लूँगा, आजा। एक आएक, इतरा हो, इतरा ज़रा, आजा। क्या अपनी बात पानेल होगी बस्, बहुत जल्दी कर लूँगा, आजा। पहले अना कूलम जाना होगा, फिर रिंज कुंदा जाना होगा, फिर देवसान के लिए निकलना होगा, पूरे तीन दिन का ट्रीफ है बस्, ऐसा कैसे होगा? अरे एक दिन में कैसे होगा बॉस्, बहुत ही सिंपल है, यहां से तुम रात भर में नेदोबसरी पहुंचाओगे, फिर वहां माल लोड करना और यहां जाना, फिर यहां माल खाली कर दिने, इसके बाद में साथ चाई पिएंगे, चाई पिने के बाद, तुम तरो ताज़ आज 30 तारीक है ना, तो हम लोग कल देवसन का सामान नहीं उठा सकते हैं, क्या, चार तारीक को आखरी दिन है, क्या हमें तब तक इंदिजार करना चाहिए, तो अपना मूँ बंद कर कुछ भी बोलता है, एक ट्रिप देवसन के लिए, फिर एक ट्रिप पैकिंग के लिए, तब तक चार तारीक आजाएगी, कहीं तरह दिमाग तो नहीं खसक गया ना, तब तक गोबर ज्यादा जमा होगा, इसमें दिक्कत क्या है, चार तारीक तक मुझे देवसन से गोबर लेना है, अगर हम दो नूट्री पेक साथ करेंगे, तो हमें 10,000 का मुनाफ़ा होगा, सम बहुत मुश्किल है, अच्छा ये बात है, मिस्टर अभेकुमार, अभी तुम्हारी जवानी उफान पर है, इस उमर में अगर इस तरह आलस करोगे, तो कैसे काम चलेगा, तुम्हारे दिमाग में बैट गया है, कि ये यातरा तीन दिन में होगी, जो कि एक दिन में होनी च अभय जी, मैं तुम्हें इंसान के गुण नहीं, बलकि मशीन के गुण देख रहा हूं, जैसे ही मशीन में चावी लगाते हैं, वो दौनने लगती हैं, लेकिन अगर हम स्लो हो गए, तो हम बर्बाद हो जाएंगे, समझे की नहीं, ये बात देखो, जाहिए, जाहिए, दे अनो, जब हमें बच्चा होगा ना, तो हम उसा इसे समझा नहीं देखने देंगे, लेकिन क्यों? बच्चे विगड़ जाएंगे, पहले के टीचर बच्चों के साथ बहुत सक्ती से पेश आते थे, आज के बच्चे डरते ही नहीं है, कुछ भी नहीं करते हैं, बस पूरा पूरा दिन बैटकर टीवी देखते हैं, और टीवी आले भी सब कुछ खुलम खुला दिखाते हैं, तियार पी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ओ, सौ साल तक जिएगा, इसे ही आद कर रहा था, इसका फोन आ गया, हाँ, बोल शीनू, अच्छा, तो ये बात है, हाँ, खिला जल्दी से जल्दी मुंबई पहुँच जा, इस बात की टेंशन हो रही है, ये भी ज़रूरी है, वो भी ज़रूरी है, सब कुछ ठीक हो रहा है, जोई, फिर टेंशन की क्या जरूरत है, ये सब मेरी जिंदगी का हिसा रहा है, कल सुबह होते ही देवसंसे माल भी मंगवान है वो भी एक टेंशन है इन दो सालों में चार करोड का टन और हो गया है अनु सुनो इतना रुपया गिंते-गिंते मर जाओगी जोए जरा न्यूस देखो कल से हड़ताल है यह भगवान कल हड़ताल है आवाज कुलो ना और आई पी नेता प्रकाश जैन और एडीबी के नेता संजय की रश्टाचार के आरोफ में गिरफतारी के बाद कल देश वर में हड़ताल का आवाहन किया गया है जिससे जनता सहमी हुई है अब क्या करो किसी भी किमत पर हमें माल मंगवाना था टेंशन मतले जोए माल हड़त माल खत्म होने के बाद मंगा लेना अगर कल माल ही मंगवाता हूं तो देशन का देख्षका करेगा है सुरो अच्छा एक बद बताओ मैं इसी वक्त फैक्टरी जाओं क्या जो है अभी फैक्टरी जाने से क्या फाइदा तो यहां मैटकर क्या मिलेगा डेड़ साल की मेहनत पानी फिर जाएगा लेकिन यह सब तुम नहीं समझोगी मैंने कितना खुनपसीना बहाया है तुम तो सिर्फ एंजॉय करने में बिजी थी न पता नहीं गाड़ी की चाबी कहा है मिली नहीं रही है कहा है तुम नहीं चाहती कि मैं इस सब करूँ तेरी तो यह गाना के घृटी तौण दीकितर दूनगा जॉय है कि चॉय भ्र चॉय भाय सुनने में हरा रहा है कि हडossing काppings ना कहा होड कि में क्या करया ना तो क्ल इसके ढूबर होता व्र इसको कुछ नहीं बहें कुछ डियो बात अब ना यह जरूरी एक है बात कर कि बात करूं कि पूछो की व je तो उसके बाद ही तो हम सही डिसिजन ले सकते हैं ना मैं है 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 यह है काऊन बात कर रहा रहा है वही गरीब लड़का जोए है क्या कहां बुपड जौए नहीं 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 गरीब जौए जौए थोकल करन hm bolo क्या बात है खुछ नहीं कल रवी सर के लोगों ने हरताल रखी है मैं बसे को सपोर्ट करना चाहता हूँ और जैसा कि एफसी वालों ने गलती की है वैसी गलती बिलकुल नहीं करनी है साब साब बताओ क्या बात है रवी सर मैं उंकी पाटी के साथ कड़ा हूँ बाद अगर तुम यहां आओगे तो मार मार के हड़ी पसली तोड़ दूँगा लेकिन रवी सर अभी अभी क्यों नहीं मैं अभी आजाओं कैने कम नहीं इतनी रात को तुमारा बाप देवसन में बैठा है क्या जो तुमारे लिए दर्वादा खोलेगा सुनो कल हर्ताल है लेकिन मंदिर के लिए कोई हर्ताल नहीं होती और हाथी के गोबर के लिए भी कोई हर्ताल नहीं है हलो हलो रवी सेर कुट्टे ने फोन काट दिया क्या हुआ जॉय भाई कमीना है एक नंबर का कमीना अगर कल तक सामान लोड नहीं किया तो सारा प्लाइन चौपट हो जाएगा अगर यह तांसेंट के उलाद मान गया तो काम हो जाएगा तुम पटा हो ना उसको तुम इतना अच्छा कैसे गा लेते हो हां तंगीत सिखाया कहीं यात्रा अच्छी रही न क्या खाक यात्रा अच्छी रही खाना भी नसीब नहीं हुआ खाना भी नहीं दे सकते थे तुमा भैको खाने पीने पर ध्यान दो, कल मैं भी टिफिन नहीं लाओंगा, कहीं होटल में साथ बैठ कर खाएंगे कोई जरूरत नहीं, कल मैं मा के साथ घर पर ही खाना खालूंगा, वैसे भी कल इस्ट्राइक है, गाड़ी तो जाएगी नहीं देखा कैसे बच्चों की तरह बात कर रहें, बोलना गाड़ी लेकर नहीं आएगा, जर इधर आतू, सुना भाई, तेरे जॉय भाई के लिए ये जिन्दगी का सबसे निर्णा एक समय चल रहा है, या तो इस पार या उस पार, तुम एक काम कर नहीं करते आए, आज रात को य जॉय भाई, चिंता मत करो, कोट ने हमारे पक्ष में एक फैसला दिया ही था ना, एक दिन देरी हो जाती है, तो हम कोट की बात कहकर उने मना सकते हैं, हम उने पिछले देड़ मेने से मना ही रहें ना, गदा कहीं का, अभाई मेरी मदद करो ना, कल कल माल लेने चले जाओ, अरे खड़े क्या हो इने मनाओ ना, आपका नाम अभे कुमार जी है ना, अभे मतलब जो डरता नहीं, तो बिना डरा अग्जस कर लो, हमें बचा लो यार, कर लो दूसरा रास्ता नहीं है, बचा लो ना हमें, थैंक्स, तो मेरे काले मुती हो, ये लोग गोबर पे कपड़ा बिशा के कैसे सो जाते हैं, देखो न, कैसे सोई पड़े हैं, ये नाराइन भाई, ये भगवान, किसे ने मेरा सारा गोबर जला दिया है, नाराइन भाई, मेरा सारा गोबर किस ने जला दिया, भाई, मजशर काट रहे थे, गोबर जलाने के और क्या चाहरा था दूसरा रास्ता नहीं था यह सब करके आराम से सो रहे हो चलो उठो यह मेरी रोजी रोटी है भाई आप चिंदा मत करो हम इसे भी लेकर चलेंगे पहले इन्हें उठाओ और यह सामान अटवा चलो जल्दी करो चलो उठाओ तो मैं घर्टी बजाने के लि मलेरिया हो गया तो लंबी लंबी सुई लगेगी अब बैठे क्या उठ जाओ तेरे थोड़ी खुल रहे हैं अपने समाल ले जा रहे हैं देखो कैसे मूँ बना लिया कल इसे ने मेरा फोन काटा था अपना फोन देना जरो अब तुम चुपने रहे सकते हो क्या यहां हम लोग टेंशन में मर रहे हैं और यह मेरा गाना अब तुम्हें इस बात की चिंता हो रही अब है सिर्फ दो किलोमेटर के बाद हमारी फैक्टरी आने वाली है जोई भाई इस गोबर के लिए मैंने ठुला बरम को वादा किया अब तुमारी जान ले लूँगा शिनू सुदाकर सुदाकर उपर सब कुछ ठीक ठाक है ना कोबर की बहुत बद्बूर आर्याम सो नहीं पार है सो नहीं नहीं तो तपक जाओ के नीचे जोई भाई उधर देखो पार्टी के आदमी लोग खड़े हैं वो देखो वो लोग आरे एकोटह द डबाली है अब एकसे लिटर दबाऊंगा वोलोग मेरी घाडी तो तो देखो चलो जल्दी परऊ दबाऊ मेरे हास से की आरे जाडी को रहे को निखल गए ना निकल गए ना खिरगार पहुंची गए बोस क्या कर रहे थे तुम क्या कर रहा था मार रुकने के बजाए हाथ से एक्सेलेटर दवार रहे थे कुछ हो जाता तो वह रुकते तो समझ से खड़ी हो जाती अब देखो ना मिया सब सुरक्षित आ गए ना पहले बहुत जो कर चोलोय जाँ है चलो चलो माल उतार चलोग जोगा चलो नहीं दे सेeszिदों सब्सक्राइब सब्सक्राइब लो लो बना थाफ पर वेसे में और पर देटory इन Chad IFA करने इराफ इजोंन क्यों आंज प्रिवाद प्रिवाद करें यह सब गोबर औरे एक आदमी के वज़े से वा अब कैसा लग रहा है तुम्हें थोड़ा ठीक लग रहा है तुम कब आई वाकिल साइबा अभी आई हूँ अनो सुनो डॉक्टर ने क्या कहा दिमाग पर चोड़ तो नहीं लेगी कुछ नहीं हुआ है डॉक्टर ने कहा है कल वक्त को देखते हुए जोई के खिलाब परियावरन विभाग ने सिर्फ एक मुकदमा ही दायर किया है हाँ लेकिन आगे चलके ये केस कॉम्प्लिकेटेट हो सकता है अरे लेकिन मेरा परियावरन से क्या लेना देना है वकील हरताल वाले दिन रोड पे तुमने हाथी का गो जब ते नोटेस वकेल ये तुम क्या कर रही हो हाँ सारे संकटों को एक साथ ही आना था ए बगवान ओ मेरे बाखी सारे लोग कहा है ए बगवान ये तो सब यही पर है रगता हैं की बहुत पिटाई हुई है जोई भाई ये कैसे आकाश्वानी है कहा है मैं यहा हूँ जोई अरे बेटे तुम आणम से सो जाओ ना लॉक्टर ने तुम्हें फुल रेस्ट करने के लिए कहा है पहले यह पीलो हाँ सुनो मेरे हिसाब से बैंक केवल तुम्हारी कंपनी को भी जब्त कर सकती है बैंक तुम्हारा समाल लेके जाए उसे पहले उनका बकाया भर दो ऐसी बात मत करो जिसे मेरा हार्ट फेल हो जाए वकील अगर मेरी फैक्टरी चली गई ना तो मैं तो मर ही जाओंगा वकील मुझे बताओ ना मैं क्या करूँ मेरे हिसाब से तुम्हे करना चाहिए हाँ पिछले मैंने जब हर्ताल हुई थी उस दिन पार्टी वालों ने कपड़े की दुकान जला दी थी अच्छा उसके बाद क्या हुआ उनके खिलाब कुछ लोगों ने केस कर दिया पिर क्या तो कपड़े की दुकान जला दी उसके बाद क्या हुआ उसके बाद पार्टी को दो लाग रुपे मुआफजा देना पड़ा अगर हम भी फैक्ट्री में जिन लोगों ने तोड़फोड की उनके खिलाफ मुकदमा कर दे हैं तो हमारी जबती रुख जाएगी बोलो अगर जब दादाजी और दादी जी अफरिका जाने का प्लान कर रही है तो यह भी आ साथ में जाने का प्लान कर रही है अच्छा सच में बोलो ना हम लोग शाउत अफरिका जा रहे हैं लेकिन हो सकते आगले हफते वापस आ जाए वाँ देखो बेटा तुम्हारे अंकल वो देना था वो मैने दे दिया, पॉल अब अपने घर में रहता है और तुमारा भी अपना फ्लेट है, मैं भाड़े के फ्लेट में रहता हूँ, दादा जी, कहने का मतलब यही है, तुम भी तो यहां के बजाए दूसरे घर में रहते हो, इसलिए तो हमने इस घर को बेचने का फैसला किया है बेलानी वाले रॉय ने इसकी एक कीमत भी लगाई है इससे पहले कि मुझे कुछ हो जाए हमें फैसला कर लेना चाहिए तुम क्या कहते हो पॉल? तुम्हारा क्या विचार है जो है? दादा जी मैं आपके साथ कड़ा हूँ तुम्हारा कहना बिल्कुल सही है जिन्दगी में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एंजॉय करना चाहिए पैसे जमा करके क्या होने वाला है? एक दिन तो सब कुछ यहीं छोड़ के जाना है उसके बाद पैसे की क्या कीमत रह जाएगी तो मैंने और ग्रेसी ने मिलके कुछ और प्लैन मना है और हमारा प्लैन यह है कि आने वाले क्रिस्मस पे हम लोग यॉरप ट्रिप पे जाने वाले हैं इस घर को बेचने पर हमारे इसा हमें मिलेगा ना मैं बहुत बुरे वक्त से गुजर रहा हूँ इस वक्त यह घर ही मेरी आखरी उमीद है दादा जी आप मेरी बदद कीजी ना जिन्दगी में कठिन समय में डट कर मुकाबला करो जब मैं तुम्हारी उमर का था तो मेरी जिन्दगी भी बहुत मुश्किल दोर से गुजर रही थी पता है तुम्हें बात यह है दादा जी पूरी दुनिया मेरे खिलाफ हो गई है काफी साल पहले मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था बिज्जस करने वालों को यह पता होना चाहिए कि दुनिया में चुनोतियों से कैसे निपटना है अभी याँ जो कुछ भी है वो सब कुछ मैंने अपनी मेहनत से बनाया है तो इसमें किसी को कोई हिस्सा नहीं मिलने वाला है हम यह से चुपचाप चले जाना चाहिए बताए न पूर्वजों का घर कितने का होगा करोणों की कीमत होगी इसकी जो खरीद कर नारियल पानी पीते हैं उन्हें क्या पता नारियल कैसे हो गया जाता है खैस जो भी हो मैं दादेश के साथ कड़ा हूँ अब हम इसमें कर भी क्या सकते हैं घर पापा के नाम पर वो जो चाहे वो कर सकते हैं पापा की इस उमर में शादी करा के तुम तो बड़े खोश हो रहे थे अब देखो क्या हो रहा है मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी होगा जॉइ बेटे तुम मेरे साथ गेम खेल रहे थे ना अब देख लिया ना ना तुम्हे कुछ मिला ना मुझे जो चाप निकल जाते हैं उसी में भलाई है जावी देना तो जॉइ बेटे तुमने मुझसे जो आठ लाग रोपए लिये थे वो तुम्हें याद है ना वो बात मैंने स्टांप पेपर पर भी लिख दी थी इससे पहले कि तुम मेरा पैसा हजम कर जाओ मैं वो पेपर लेकर तुम पर केस करने जा रहा हूं तुम्हें अगर उम्मीद है कि इस घर में से तुम्हें कुछ मिलेगा तो अब वो उम्मीद छोड़ दो तुम्हें इस घर में से कुछ भी नहीं मिलने वाला बाय तो हम लोग कोट में मिलते हैं क्या बोल रहे हैं देखो जो आए मुझे पैसे की जरूरत है चुनाव होने वाले हैं गड़ बंदन की सरकार बदल गई तो हमारी दुकान दारी भी खतम हो जाएगी इसके अलावा कोई चारा नहीं है तो चलता हूँ है ए भगवान जोए भई अब तो आओ भे कुमार भी आ रहा है ए भगवान उससे केदो कि दो दिन बाद मेरा अंतिम संसकार होने वाला है आओ बैठो भे बैठ जाओ कोई बात नहीं बहुत मैं खड़ा ही ठीक हूँ घूमते घूमते इधर आ गए हो क्या यह ग्रीश ने दिया है काम का बिल गाड़ी में जितना खर्चा होगा यह उसका बिल है उसने बोला कि दसाजार रुपर एडवांस दो फिर वो काम में हाठ डालेगा पैसा आपको देना होगा बास मैंने तुम्हारा ऑस्पिटल बिल दिया था ना बहु उसमें मुझे क्या मिला पास बीना गाड़ी के मेरी सिंदगी बरबाद हो गई अब मैं क्या करूंगे पास इस तरह रोने से क्या होगा अभी तुम जा और कल आ जाना कल कुछ बताता हूँ कलाओ का क्या मतलब कल काम हो जाएगा ना कहीं फिर से रोना शुरू ना कर दें जोई भाई ने बोल दिया तो मतलब बोल दिया चलो भाई भाई अब आप जाओ यहां से ठीक बॉस आपकी राशी कौनसी है अभाई प्लीज तुम अभी जा सकते हो आपका काम हो जाएगा जाओ ना चलो जल्दी जाओ आप परसों इसे 10,000 रोपे कहां से लाकर दोगे जोई भाई मेरी कोई समझ में नहीं आ रहा है हम उन पर केस कर दें क्या जोई भाई पार्टी के खिलाफ क्या दूसरा कर भी क्या सकते है नो यह बहुत बड़ी गलती होगी जोई इंसान की जिंदगी में कोई ने कोई उमी अच्छे काम के लिए मैं हमेशा ताया रहता हूँ वैसे एक्सिदेंट के बाद घर वालोने मुझे बहुत डाड़ा फिर भी मैं आपके साथ ही खड़ा हूँ जोई भाई जिंदेगे में कभी-कभी बुरा समय आता है लगिन हम लोग हिम्मत नहीं हारेंगे भाई उन्याल पार्टी के लोगों को बहुत तकलिफ हो रही है केस कर देने के बाद अगली 20 तारीक को कोट ने सुनवाई की पहली तारीक दी है इसके बाद सब ठीक हो जाएगा यही यही तो बात होगी न वो सब मैं नहीं जानता हूँ जोई हां तुम्हें पार्टी से मुआबजा मिले या ना मिले भाई लोन तो चुकाना पड़ेगा ना सर आप मुझे सिर्फ तीन महिने का वक्त दीजिए मैं लोन चुका दूँगा आपका अगर तीन महिने में मैं आपका लोन नहीं चुका तो आप जो चाहें जब्द कर लीजेगा अरे तुम बात को नहीं समझ रहे हो जो आपने वाले समय में इतना इतना पैसा कमाएगी कि हम सपने में भी नहीं सोच सकते सर थोड़ी महरभानी कीजिए नीचे एंसर हां कोरी एंसर सर तीन मेन देजिए क्या तर रहो कोई उपाय निकाल लेंगे तुम बाहर आ जाओ आपने कह दिया मतलब काम हो जाएगा उसके पैर पकड़ने की कोई जरूरत नहीं थी भाई उसने तीन मेने का वक्त तो दिया ना वो तो जरूरत के वक्त बाब भी पैसा नहीं देता टाइम बहुत इंपोर्टन होता है सब्सक्राइब तो युज ताइम वाईसली समझ गया ना मैग लाया है जोई भाई अगली मुसीबत सामने है अस तो उससे मिलके ही रहूंगा उसे समय दिये हुए तीन हक्तों से ज्यादा हो गया है भाई इस ने तो में देख लिए चलो यहां से 9-11 हो जाते हैं उससे बात करता हूं ना जोई सर अरे वो जोई भाई नहीं कोई और है नहीं वो वही है अरे मैं अब है कुमार हूं अरे मुझे देख के क्यों भाग रहे हो यह अलम्पी कातिक तो पीछे ही पड़ गया भाग जोई भाग यह तो बहुत तेज भाग ने मेरे तो पैर भी सपोर्ट नहीं कर जल्दी कर अरे मैं अपनी गारी के सिल्सिले में कुछ बात करना चाहता अरे रुको दो आपकी मज़े से मेरी गारी बर्बाद हो गई यही बताने के लिए आज हमारे नेता लोग इस तरह के सांकेतिक वेशभूशा में यहां बैठे हुए हैं और यही एक कुछी तरीका है बीटी वैगन में जो इस समय साजिश चल रही है उसे आप सब के सामने उजादर करने का आज हम सरकार को यह बताना चाहते हैं कि हम वो सब कुछ कर सकते हैं जो हमारी जनता चाहती है नौजवान हमसे जुड़ने के लिए हमारी अगे आ रहे हैं अभी अभी आए इस नौजवान के माध्यम से मैं आप सभी नौजवानों से यह गुजारिश करता कि आप ज्यादा से ज्यादा संख्या में आकर हम से जुड़ें हम सरकार को ये दिखाना चाहते हैं कि हमारे देश के नौजवान कितने गंभीर हैं इन नौजवानों का हमारे पूरा यकीन है कि हम काम्याब हो रहे हैं और इसके लिए हमारी पार्टी आप सभी की आभारी रहे पहुच गई है और मुझे पूरा यकीन है कि हम इन नौजवानों के सहयोग से अपने देश को एक ऐसे मुकाम पर ले जाएंगे जहां से उसे वापस लोट कर नहीं दाना पड़ेगा हमारा देश तुम ज्वाय थोकल करन हो ना मैं के अची यूद बिंका सेगेटरी हूँ उल्लास महाज तुम ज़र इदर आओ कुछ काम है तुम चिंता मत करो अब तुम मेरी पार्टी में हो सीबू तुमारा कुछ नहीं कर पाएगा लेकिन अभी यहां क्या हो रहे धरना दे रहे हैं अगर हम लोग ऐसा प्रदशन करेंगे तो दूसरी पार्टी के लोग भी हमारा सपोर्ट करेंगे जो हुआ उसे भोल जाओ जा चिंता मत करो तुम से बात सुनकर बहुत कुछी हो रही है पर तुम्हें भी हमारी कुछ हेल्प करनी होगी क्या तुम्हें पार्टी फंड में छोटा सा डोनेशन करना होगा चुनाव होने वाला है तुम्हें तो पता ही होगा जीतने के बाद हम तुमारा पूरा हेल्प कर जब तुम सब लोगों को पता है कि कल मैं साथ अफरिका जा रहा हूं तो पॉल क्यों नहीं अब तक और कल तुमुझे एरपोर्ट शोड़ रहे हो ना नहीं कल कोर्ट में हमारी पेशी है केस में सब ठीक हो जाएगा अरे सोच करे अलुपी तुम्हारी समस्य हाथी का गोबर ह कैसे अब ही मेरी दिककत हाथी का गोबर नहीं दादा जी तो फिर क्या प्राब्लम है ग्रेशी कमिंग डिया आते से बाक्स लेती आना मैं सब सही कर दूंगा तुम्हें किसी भी बात की चिंता करने की जरुवत नहीं है अब तो तुम खुश हो ना है अरे बोलो तो लो पी मुझे और कुछ नहीं चाहिए दादाजी मुझे भी पताया तुम्हें कुछ नहीं चाहिए तुम बस खुश रहो मैं अब भी तुमसे उतना ही प्यार करता हूं मैं आपको बहुत मिस्स करूंगा दादाजी यह लिची थांक्यू यह लो खोल कर तो देखो तुम्हारी दादी इसी माला से प्रात्ना करती थी अब इसे तुम्हें सुरक्षित रखना है और अब मुझे उसकी यादों से छुटकारा मिल गया है जब भी तुम चर्च जाओ ना इसे साथ लेकर जाना मुझे पूरा भरसा है जॉए तुम एक दिन जरूर काम्याब होगे यह हमारा आशिरवाद है बेटा अगर तुम हमारे साथ नहीं होते न तो ग्रेसी जैसी परी मुझे कैसे मिलती अब बहुत बोलते हैं यह परी नहीं भूतनी है अब मैं जा सकता हूं दादाजी इसे देखकर बहुत खुशी हो रही है यह शांदा सर्प्राइज है आप लोगों को कल में जाकर एरपोर्ट पर छोड़ दूगा अरे आप रह कहां गए थे जॉए भाई चलो जल्दी चलो कोर्ट में केस की शुरुआ दो चुकी है एरपोर्ट चला गया था दादा जी को छोड़ने के लिए बगवान करें वह वहीं पर गिर के मर जाए पीछा शूटे अंसे इस्टेट कमीटी तक बात ना पहुंचे वा और ऐसा सुनने में आया है कि आराएपी पार्टी की तरफ से इस चुनौ में यही खड़ा हो रहा है जीत गया तो त्रिसूर का मेर बन जाएगा उसके बाद तो मुसीबत हो जाएगी मैंने इसे टीबी पर देखा है उसके बगल में जो है ना वहें दूसरा परतिवादी आ जंबाई देखकर दरू मत किसी काम का नहीं है वो उन लोगों के साथ जो वकील खड़ा है ना वह हसन मलिक तुम लोग चिंता मत करो वो सब मैं देख लूँगा दम तो नहीं है लेकिन डराते तो हैं वो लोग आमें पैसा देंगे क्या नहीं तो फिर चिंता करने से क्या हो अब ही खत्म हुआ है तो थाकोल करन अब तुम्हारी क्या समस्चा है मुझे बस नियाए चाहिए यूर्णर कुछ दिन पहले ही तो तुम्हें नियाए दिया था ना फिर से एक नियाए मांगने के लिए ऐसा होता है क्या यूर्णर ये केस लोग तंत्र के खिलाफ है और इससे कोट का समय बरबाद किया जा रहा है वो कैसे ये आदमी इतने पवित्र सामान अगर बत्ती को हाथी के गोबर से बनाता है इतना गिरा हुआ काम कोई घटिया आदमी ही कर सकता है ये हो सकता है कुछ साल पहले ये यहां रोज आया करता था अपनी टेक्नोलोजी साबित करने तुम्ही वाकील थी ना मैं वही सबोत एक बार फिर से पेश करना चाहती हूँ इस लिस्ट में RIPA, RIPB और ADB के सामुहिक हर्ताल से मेरे क्लैंड को जो नुक्सान हुआ है सब लिखा है करोड का मुआवजा मांगना भी कोट का मजा कोड़ाने जैसा है और उस हर्ताल का मकसद सिर्फ देश के लोगों को सही रास्ता दिखाना था उसी हर्ताल के दौरान कुछ असामाजिक तत्वों ने इनकी कमपनी पर हमला किया ताकि हमारे मुवक्किल को बदनाम किया जा सके क्यों थाकुल करन हसन जो कह रहा है वो सही है न नहीं यूर उनर जो लोग हर्ताल को नहीं मानते थे उन्हें डिरानी की कुशिश की गई यह किस तरह के समाज की बात कर रहे हैं यह नौनसेंस नहीं यूर उनर इसमें लिखा है कि केरला में हर्ताल के दौरान पाटी दौरा क्या-क्या नुकसान किये गए हैं और इस लिस् उसे पेट्रोल का दाम गिरा क्या? नहीं न? दर असल ये लोग सिर्फ अपने फायदे के लिए हर्ताल करते हैं, can you believe it? आपको एक बात पता है या ओनर, मुझे इस केस में सपोर्ट करने के लिए एक पार्टी वाले ने पता है पूरे के पूरे दो लाग रुपे मांगे थे, डोनेशन के रूप में पर्सनल लोन के लिए अपलाई किया है, मिलते ही घर पहुंच जाओंगा देने के लिए मुझे या आना पड़ा क्योंकि मैं पांच तारिक से पहले ही गोबर लेकर आ गया था और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी या अउनर हमें अच्छी तरह से पता है कि सभी पार्टियों के नेता दिल्ली और हैदराबाद में ब्रश्टा चार के आरोप में जेल में बन्ध है चार तारिक को ना तो दिल्ली और ना हिदराबाद में कोई हर्ताल हुई थी, Your Honor पूरे देश में केवल हमारे राज में ही ऐसा किया जाता, Your Honor ये जब देखो तब हर्ताल कर देते हैं, कहते हैं कि घर पर बैठो और आराम से दारू पिते हुए मजा लो काम नंदा सारा छोड़ दो ये सही बात है क्या? I think it's not the right way, Your Honor क्या आप हमें यहाँ पर इंसल्ट करने के लिए बुला हैं? गुस्सा मत करो केसी, ये जो कह रहा है सही कह रहा है ना और इसमें R.I.P. और A.D.V. के कारकरताओं ने मिलकर मेरे क्लाइंट और उनकी कमपनी को बहुत छती पहुँचाई है और इसमें E.D.W.T. साबू, पाइलो पोरंजी आदी शामिल थे आप चाहे तो इने कट घरे में बुला के सवाल कर सकते हैं, Your Honor यह सब बख्वास है, Your Honor क्यों? आप दोनों अगर इस तरह से बात करेंगे तो फिर काम कैसे होगा? केस तो काफी इंट्रेस्टिंग लग रहा है साबू और पोरिंजी को घर नहीं बैठने दूंगा उन्हें भी कोर्ट में आना पड़ेगा नेक्स्ट एरिंग ऑन 25 तुमने जो कुछ कहा, मिलकुल सही कहा मैंने काफी समय पहले हर्ताल के खिलाब केस किया था, लेकिन कुछ हो नहीं पाया पर मुझे यकीन है, तुम जरूर कुछ कर लोगे किसी भी तरह की सहता चाहिए, तो मुझे जरूर याद कर लेना, संकोच बिलकुल मत करना चलता हूँ ये मास्टर जी सेरिया के गांधी है हाँ, आज से पहले हम नहीं मिले थे, मेरा नाम केसी मैथ्यूज है तुम तो बहुत स्मार्ट हो, मुझे ये उमीद नहीं थी, कि तुम हमें कोट में खड़ा कर दोगे तुमने केसी से पंगा लिया है, अपने अंजाम के बारे में सोचा है, जेल जाओगे हाँ, जाने दो, वो अपना ही बच्चा है, हम फिर मिलेंगे पैदा हुए नहीं, मुकदमा करना सीख गए अब हमारे पास सिर्फ एक ही हाथ सही सलामत है एक बात कहूं, शिनू, हाँ जोई भाई तुमने कच्वे और खरगोश वाली कहानी सुनी होगी न, हाँ सुनी है कच्वा जानता था कि खरगोश तेज दोड़ता है, फिर भी उसने दोड़ में भाग लिया इस दोड़ में हम भी जीतेंगे क्या हुआ? क्या ये जरूरी है? शिनू, तुझे डल लग रहा क्या? नहीं, थोड़ी घबराट हो रही है धबराने की जरूरत है वो कह रहा था कि छिपकली का सर साप का गोबर और बिच्शू को गोवूत्र में एक साथ मिक्स करके अगर सर पे लगाया जाए तो किसी का भी पागलपन दूर हो सकता है और एक हम लोग है जो हाथी के पैर में फंस कर रहा गए एक महावत की जिन्दगी ऐसी होती है हमारी सरकार को हाथी को दर्शनी जानवार गोशित कर देना चाहिए और महावत को जिन्दगी और पेंशन देनी चाहिए इसके लावा ग्राच्यूटी लोन दुरघतना के लिए बीमा और यह सब हमें तब मिलेगा जब हम एक जुठ होके धना प्रदार्शन करेंगे मेरी वादसाओं में आ रही है कि नहीं तो बोलो राज किया महावत संग की दादा जी ने इसी जगे के बारे में बताया था अरे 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 देखके नहीं चल सकते दारू मैंने पिये चड़ी जोई भाई यही है वो जगह वो यही होगा के एपी यह कपा की स्पेलिंग यह उती है एक पी कम लग रहा है ना पी के सब अंदर होगे चलो देखते हैं अरे तुम मुझे मत सिखा आयपन इधर ही क्या उनसे जरा मिलना है अभी तो बार गये है अभी जो गये हो एक मिल घू करने जोई मेरे जोई जोई थोकलकरंट मेरे दादा का नाम जोग थोकलकरंट महवत नहीं में हुआ जोड़ा जोड़ा जिए बोलो राढ करन Cost to यहां जाओ अगले हफ्ते मैं इस सिल्षले में मिनिस्टर से बात करूगा अब साइड दो रज जाओ एक से लेगे चल नहीं तो बहुत पीटूगा हम लोग गलत समय पर गलत आदमे के पास आगये लेकिन इसने हमें समय दिया है हमें इस पर भरोसा करना चाहिए आखिर त्रिशूर के सभी महावतों का नेता है यहादा हवा लगेगी तुलशा बढ़ जाएगा जल्दी घर पहुंचा दें इससे बात करें तुम यहाँ पर बैठे हो तुमें ढूनते ढूनते आधा खाना पचकिया कभी कभी अपना काम कराने के लिए खाना पचाना भी पड़ता है इस वक्ग जो हमारी साहता कर रहा है उससे भी कानूनी नोटिस मिलेगा तुमने पार्टी वालों से जंगडा किया क्या आपको क् कारे करता भड़क गए मैं भी पार्टी का सपोर्टर हूं तुम कह रहे हो कि क्या प्रब्लम है पागल हो गया जो पार्टी वालों के खिलाफ केस कर दिया अच्छा जब वो लोग मुझे कर सकते हैं तो फिर मैं उनके खिलाफ क्यों नहीं कर सकता क्यों मैंने ठीक किया ना तुमने जो गलती किया ना उसकी सजा तुम्हें भुगत नहीं पड़ेगी, क्यों शेनू गर्व की बात है की नहीं, अच्छा आपके पार्टी ने ऐसा किया तो मुझे क्या करना चाहिए? तुम्हें पार्टी से माफी मांग लेनी चाहिए मैंने किसी से वादा किया है कि तुम्हें जरूर मना लूँगा ये कंप्रमाइस के लिए करा है तुने भी होई कहा था इंका कहना मान लो अब देखिये ना मेरे और पार्टी की बीच में प्रॉब्लम क्या है मैं आजाओंगा मुझे जिस चीज की जरुवत थी वो मुझे एपन भाई की तरफ से मिलने वाली है इसलिए समस्या खतम मैं बात कर लूँगा डॉंट वरी आल बीदेर पार्टी का ओफिशल ड्रिंग ये क्या चीनी का दाम कितना बढ़ गया है न मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि पार्टी के मुख्या केसी ही पार्टी की तरफ से चुनाओ लडेंगे ये निर्ने लेने में हमने पहले ही देर कर दी है कि अपसी वाले अपना काम शुरू भी कर चुके है निता जी अगर आपके अलावा कोई दूसरा खड़ा होगा तो उसका जीतना मुश्किल है ऐसा पार्टी के लोग कह रहे है और मैं पूरी तरह से तैयार हूँ ये निर्ने भी उपर से पार्टी चीफ का है पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए हम सब ने भी अपना योगदान दिया है अब इस निर्ने से पार्टी के लोगों में मद्भेद नहीं होना चाहिए हमारे केसी को चुनाओं में नामांकन के लिए हमने चुना है दरसल जॉय ने हमारी पार्टी पर केस किया था, उसके लिए वो हम सब से आज माफी मांगने आया है माफी मांग लो? जाओ ना, अब हम जॉय को सम्मान के साथ यहां बुलाना चाहते हैं जाओ ना, जाओ ना कल केस अपने आप खत्म हो जाएगा, फिर कमेटी यह सोचेगी कि तुम्हें माफ किया जाए या नहीं अच्छा, समझ में नहीं आ रहा कि पार्टी से एक शमा कैसे मांगो, लेकिन इस बात को जानने के लिए बहुत उत्सुक हूँ कि आखिर आपके पार्टी के लोग कब और कितना मुआवजा देंगे, इसके लिए आप लोगों को बहुत ज्यादा मुआवजा देना होगा मुआवजा देना होगा? हरे तुम जिन्दा हो, यही तुम्हारे लिए मुआवजा है, चुप चाप माफी मांगो और जाओ यहां से अच्छा, तो फिर मैं किस बात के लिए माफी मांगो? अरे भई पार्टी के खिलाफ जो तुमने केस किया है उसके लिए मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई गलती की जिसके लिए मुझे माफी मांगनी चाहिए अच्छा, नेता जी आपका बीटा, अमरिका में रहकर पढ़ा ही कर रहा है ना उसके लिए आपके पास पैसा कहां से आता है? इसी सब से आता है ना आपने कहा था ना पैसे लेके मामला साटिल कर देंगे, समझ में नहीं आ रहा है, ये किस तरह की समाज सेवा कर रहे हैं आप निकालो इसे यहां से मुझे धमकी मत दो, मेरा कुछ नहीं कर पाऊगे सनो, मैं भी घाट-घाट का पानी पी चुका हूँ, आकाश से लेकर पाताल तक हर जगे घूम चुका हूँ अब समझ में आ गया है कि आतंकवादी को पैदा करने में किसका हाथ होता है? संघर्ष का ना तीक है, फिर मिलेंगे, आप सौगए क्या? सौरी किसी साफ, आज के बाद मेरा ऐसे कोई संबन नहीं है, पाटी जो चाहे कर सकती है नेता जी, आप कहे तो उसे मार दो, किस बात के लिए? अरे अपना ही बच्चा है, और फिर अगर हम उसे मारेंगे, तो वो और आगे बढ़ेगा, अब जो करना है वकील करेगा तो हम चलते हैं पहली बार सुना के किसी के साथ हाथी के गूबर के लिए इतना सब कुछ हो रहा है सही कहा है अपन भाई, आफिस को दुबारा चालू करने के बात करता हूँ, तो मेरी पत्नी भी मुझसे लड़ती है मेरे पास अभी कहने के लिए कुछ नहीं बचा है, सज कहूं तो मैं उस उन्सान को नहीं पहचान पाया, जो उस दिन संग की मीटिंग के बाद मिला था मैं समझ सकता हूँ, उस दिन आपने ज्यादा पी ली थी है अपन भाई याद क्यों दिला रहा है, यही वज़ा है कि मैं तुम्हारे सामने इस तरह बैठा हूँ, तुम्हें पता है कि बोतल का रिष्टा खून के रिष्टे से भी बढ़ा होता है तुम्हारे दादा और मेरा रिष्टा भी बोतल का ही था आपका रिष्टा कब से है जब हम 20 साल के थे तब से रिष्टा बना फिर धीरे धीरे वो अमीर होता चला गया तो उसकी बोतले विदेशी हो गई लेकिन अच्छी बात है कि तिरे दादा मुझे नहीं भूला बोतल के रिष्टी में पता इतनी शक्ती होती है अब तो समझा ये बात अरे वात तू तो बिल्कूल अपने दादा के उपर गया है यह ब्लाक टी है अब इस बात के संभावना नहीं है कि आप सा रिष्टा जोड सब ठीक हो जाएगा अरे इसमें चीनी नहीं डाल सकता था क्या तो तुम्हें रोजाना कितना गोबर चाहिए होगा जितना चाहिए उतना मिल सकता है क्या भाई आपन भाई किसमत अची थी कि हरताल के दोरान हमरी मशीन को नुकसान नहीं पहुचाया तो जैसे ही माल हम पहले की तरे थोड़ा भूत प्रडक्शन शुरू कर देंगे यहां पर जितने भी महावत हैं वो सब मेरे बच्चों की तरह है पर दिक्कत इस बात की कि यहां तक हाथी का गोबर कैसे आएगा अचा सभी हाथियों को गोबर के लिए यहीं पर लाकर रखा जाए तो क्या अरे यह सई बोल रहा है एपन भाई हाथ यहां से निकलेगा तो यहीं बान देंगे गोबर आसानी से मिल जाएगा अरे यहां पर धेर सारी जगह है नहीं तो यहीं अर्जमेंट मैं अपनी जगह पर भी कर सकता हूँ अरे बेटा जोई क्या रोज रोज ऐसा हो पाएगा यह प्रैक्टिकल नहीं है अचा आप ही कोई प्रैक्टिकल उपाए बताई ना एपन भाई क्या तुम रोज कोई गाड़ी भेज कर थिर्सुर पाल घात रोड से गोबर मवा सकते हो अगर ऐसा कर सकते हो तो तुम्हें जित्रा चाह उत्रा गोबर मिल जाए वैसे एक गाड़ी थी जो हड़ताल के दौरान तोड़ी गई उसकी भरपाई अब तक हम लोग कर नहीं पा और हमेशा खड़ा रहूंगा आपन भाई आप बहुत मदद करने वाल इंसान है दादा के साथ आपका बोतल का रिष्टा था तो मेरे साथ गोबर का रहेगा तुम कब आये है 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 अपने सेलरी से एक गाड़ी है लोन पर ले सकती हो बीम डबलू चाहिए या कुछ और काम के लिए एक छोटी गाड़ी की जरुवत है ताकि मैं अपनी फैक्टरी का प्रड़क्शन फिर से शिरू कर सको इतनी चिंता क्यों कर रहे हो जोए बस इस महीने रुको इस मन्त के एंड तक सब कुछ ठीक हो जाए गाड़ी चुरा ले क्या में रोड पर रात को कितनी गाड़िया खड़ी होती है तुमारे पिता जी यही काम करते है पागल लड़की यह कैसा लेटर है बोर्ड साया क्या साथ अफरिका यह तो दादा जी का लेटर है अब ग्रेसी जी पूरी दुनिया घूम लेने के बाद चांद पर जाने का प्लान कर रही है क्या ज़रा पकड़ इसे अब देखता हूं कौन सी मुसीबत भीजी है यह देखो कितना सुन्दर फोटो है यह यह सब प्यारे जॉय बेटा तुम वहां पर ठीक तो हो ना दादा जी सच में विलकुल ठीक हूं आप खोद हमें मुसीब ना सब्सक्राद हमको आप समझ आए इस साल प्लान के मुताबिक क्रिस्मस के दौरान हम लोग यौरप घूमने जाएंगे प्यारस में ग्रेसी का भाई भी रहता है तो हो सकता है कि हम लोग वहां भी घूमने चले जाएंगे यह भी लेग देना चाहिए था कि महां जाकर प यहां पर जित्रा खर्चा हो रहा है वो तो ठीक है बगर उसमें से बचा कर मैंने एक चेक इस लेटर के साथ भिज़वाया है वो तुम्हारे लिए है हाँ चेक कहा है केदर है अच्छा यह यहां पर है देखता हूं साड़े चार लाक रुपए मेरे दादा तुम्हें पता है न मैं तुमसे अब भी उतना ही प्यार करता हूं मुझे तुम पर पूरा विश्वास है और मैं जानता हूं कि एक दिन तुम अपने बिजनस में बहुत काम्याब होगे मेरा भी यही सपना है बेटा आल दे बेस्ट प्यार भरा आशिर्वार तुम्हारा दादा लॉव यू दादा आपका सपना पूरा करूँगा चाहे कुछ भी करना पड़े देखा मेरे दादाजी कैसे अब तुम देखना मेरा जल्बा में क्या करता हूं लॉरी तो मैं कल ही जाकर खरीद लूँगा दादाजी आम सॉरी मैंने आपको गलत समझा अरे ऐसे क्यों बैठे हो जाकर कुछ खालो नाई भाई आज केल भूखी नहीं लगती सिधा रात में ही खाऊंगा जिन्दा रहने के लिए खाना तो खाना ही पड़ेगा चलो ठीक है शेनु देख जैसे कोई भूखा कुता रोटी के लिए बढ़ा है जॉय भाई कभी कभी वो बहुत गुस्ते में आता है उसे प्यार से हैंडल करना सुना एस्पताल से आने के बाद वो दिंदरात यहीं पर पड़ा रहता है और करसदारों के डर से वो घर पर भी नहीं जाता है वही कंडिशन तो हमारी भी है हाथ में हथोड़ा लेकर क्यों बठा कुछ तोड़ना है इसे क्या अब है बेटा ए तु पहले से गोरा हो गया और मैंने तुझे कहां कहां नहीं डूड़ा आखर कहां था इतने दिन तु हां अंटाक्टिका चला गया था यहां क्यों बठा ह मालिक ज्यादा बाते मत करो मिलने के लिए कितनी बर पीचे-पीचे भागा हूं बड़े आये हैं अरे यह मुझसे मिलने आये तुझे बताना चाहिए था ना वह भूल जाता था यह कोई भूलने वाली बात है क्या है देखो मालिक मेरे सबर की परिक्षा मतलो मैं अपने हा यह सर अरे तुम्हारे सर की चोट कहां गई ऐसे गयाब हो गई जैसे गदे के सिर से सिंग यह लो यह मेरे लिए है क्या मालिक तुम्हारे लिए है अब है एक बात मैं तुम्हें आज बताना चाहता हूं मेरे लिए काम करने वाले को मैं धोका नहीं देता मालिक अबहारी ग भी जमानी किया आच्छा यह भी खतम कर देते हैं चेक निकाल हम इधरा यह रख लो पैसे रखने की सही जगे यही है अब सही है लव पूरे जिरो है ना गलत हो गया तो लफड़ा हो जाएगा यह लो अपना पूरा लोन चुका देना हमारे दुश्मन देख लेंगे सारा मज़ा बिगड़ जाएगा चलो अपने आसू पोछो एक बात को अभे गाड़ी का लोन खत्म होने के बाद इसका नाम बदलेना एक चोटा सा नाम लिखवा देना पुन्यालनगर बत्ती बिलकुल मालिक मैं कुछ समझा नहीं इसमें समझ नहीं तो बैंक वाले उससे लेकर चले जाएगा ने ने मालीक ये गाड़ी मेरे लिए मेरी मा समान है अगर परिशान मतो गाड़ी के ड्राइवर तुम ही रोगे बस नाम बदल देना उसकार कुछ नहीं क्या मैं गाड़ी का नाम बदले बिना गाड़ी नहीं चला सकता हू मालीक अरे फिर तो मैं बेकुब बन जाओंगा ना अच्छा एक बात मुझे सोच कर बताओ अगर पुन्यालन अगर बत्ति का काम चल गया तो तुम पर्वारेंट स्टाफ बन जाओगे कि नहीं डोंट फगट देट प्रॉफिट शेरिंग जोई भाई के साथ वैसे ही जु चिंता मत करो बाहर ज़रूर आएगा या हुआ इतनी देर क्यों लग रही है अरे रुको हलो मिस्टर पापन इसके करने का कोई टाइम फिक्स है क्या अब हाथी को गोबर देने के लिए फोर्स थोड़े ने कर सकते हैं ये सब उसके मूट पर है तो मूड बनाने को बोलो मूड कोई पेड़ का फल थोड़े ही है इसे सोसाइटी में कहें लिए हैं अरे समस्या खड़ी हो जाएगी गाड साब बस थोड़ी देर और दिखाईनी दर आया हाथी बना हुआ है पता नहीं कहां कहां से गाड जा जाते हैं जादा बोलेगा ना हाथी को एक अंडर्वेर पहना देते हैं कपड़े में ज्यादा खर्चा भी नहीं होगा और शाम में आकर सामान ले लेंगे क्या कहते हो सुनो आयपन भाई यह जो कह रहा वो ठीक लाग रहा है तुम किसी जीव की प्रकृति के साथ खिलवार नहीं कर सकते नहीं तेर आइ यह हुईना बात अरे बंद हो गया अरे बंद हो गया अरे शेटर डाउन चलो आज के लिए इतना ही काफी है एक दिन में पहाड तो नहीं बना देगा ना अरे वाह कितना भारी है हमारी मनो कामना पूरी करो मालिक हम करीबो पर भी कृपा कीजिए हम आपका साथ देंगे हां तुम लोगों ने जैसा साथ दिया उससे तो मुझे लगा था कि मैं आत्महत्या कर लो बहुत सैसी बात मत करो आगे सैसी गलती नहीं होगी हम समझ में आ गया अजा सुनो तुम त्री प्रयाग जाओ और वहां मंदिर के सामने गाड़ी लेकर पह कल अगर कोर्ट ने हमारे पक्ष में फैसला नहीं दिया तो दादा जी का भेजा हुआ पैसा बरबाद हो जाएगा फिर मैं पुन्यालन अगरवत्ति को नहीं बचा पाऊंगा सब खतम हो जाएगा भाई यही तो यह आर आई पी के तीनों कारे करता हैं जिनोंने मेरे क्लाइंट जॉय थाकुलकरन की फैक्टरी में घुश कर तोड़ फोड़ की थी इडिवेती साबू, पाइलो पोरंजी, आयंदोर श्रीबू हलो, इन ही लोगों ने तुम्हें मारा था क्या? हाँ यह आउनर कोई सबूत है तुम्हारे पास? हाँ हाई यह आउनर, जब यह लोग मुझे मार रहे थे तो जवाब में मैं भी अपने बचाओ के लिए इन लोगों को मार रहा था इनके बीच में जो खड़ा है, उसके पिछवाडे पर मैंने एक लाठी मारी थी आप चाहें तो इनके कपड़े खुलवा के देख सकते हैं साइलेंस, साइलेंस लोगों का पिछवाडा चेक करना मेरा काम नहीं है तुमारे पास कोई ठोज सबूत है तो बताओ इसके पास कोई सबूत नहीं है और जो सबूत दे रहा है, उसके आधार पर इस केस को बिलकुल आगे नहीं बढ़ाया जा सकता कारण, चार तारीक को जब हरताल हुई थी उसके डिड मैने पहले ही इन तीनों आदमियों को पार्टी से निशकाशित कर दिया गया था प्लीज, और डिफेंस एविडंस जिसमें इन तीनों को पार्टी से निशकाशित करने की बात लिखी गई है ये वो लेटर है इन लोगों ने जब जॉयत हुकुल करन पर हमला किया था तब ये पार्टी के सदसे नहीं थे, इसलिए इस केस का, पार्टी के साथ किसी तरह का संबन जोड़ना बिल्कुल गलत है, तो इस केस को यहीं बंद करने की इजाज़त दे जब पार्टी वालोंने मारने के लिए नहीं कहा तो तुमने इसे क्यों मारा? हमने कभी किसी को नहीं मारा है, तीरे बोलो, पुरानी बिल्डिंग है, ये कह रहे हैं इन्होंने किसी को नहीं मारा, तुम्हारे पास भी कोई सबूत नहीं है इनके खिलाफ, तो केस को आप खत्म करना ही पड़ेगा, ये लोग जो बोल रहे हैं वो सहीं नहीं है ये ओनर, प अगर कोट मुझे कुछ कहने के इजाज़त दे तो इस बारे में मैं कुछ अर्ज करना चाहूंगा हुजूर कट घरे में आकर कहिए हुजूर इनकी पार्टी और इनके वकीर जो कुछ कह रहे हैं वो बिल्कुल ही जूट है साफ साफ कहिए मास्टर जी चार तारिक को जब हर्ताल खत्म हो गई थी ये तीनों इस महिने की दस तारिक को आई आई पी पार्टी के साथ बीटी वैगन के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे अगर देड़ महिने पहले ही इन लोगों को पार्टी से निकाल दिया गया था तो फिर पार्टी की तरफ से जो आयो जन हुआ उसमें ये तीनों कैसे शामिल हुए थे क्या तुमारे पास कोई सबूत है बिल्कुल है जिस प्रदर्शन में ये शामिल हुए थे इसकी मीडिया रिपोर्ट्स और फोटोग्राफ सब कुछ है मेरे पास ये गवाही नहीं दे सकते बिना किसी पर्मीशन के कोई आदमी कोट में आकर गवाही कैसे दे सकता है अगर आप नहीं चाहते है हुजूर तो आप मेरी बात से सहमत मत होई है पर मैं जो कह रहा हूँ वो बिल्कुल सच है मैं ऐसी नपुंसक पार्टी के साथ जुड़कर बहाद गिरा हुआ मैंसूस कर रहा हूँ जूर यह बहुत ज्यादा बोल रहे है तुम यह केस मैं जीत जाओ और पार्टी से मुझे पैसा मिल जाए तो अभी मेरी समस्या का समाधा नहीं होगा यह बात आज समझ में आ गई आज तुम्हें हाथी का गोबर चाहिए ना जितना गोबर चाहिए मैं लाकर दूंगा नहीं तो चला जाओंगा आखिर मेरी भी कोई इजटा यह देखो तुम्हारा ड्राइवर भी आगया नमस्ते क्या हो रहा है कुछ नया चल रहा है तुम्हें पता है क्या टाइम हो रहा है तुम जा मैं आता हूँ सीरियस मैटर लगता है मैं केस में कुछ मदद करूँ बोलो तुम कहो तो केसी मैथ्यूज और पापन कोतम के बीच के कॉल रिकार्डिंग तुम्हें आफिस से निकाल के देदू अगर तुम ये काम आपने आफिस में करोगी तो नौकरी खोद होगी अनू मैं सोच रहा हूँ तुम कार्पोरेंट में हो तो हमें काम करते हैं हम एक ग्रुप से निकाल कर जितने भी महावाथ है उन सभी को दे देते हैं तो जब भी उनका हाथी गोबर करेगा तो वो अपने साथियों को ख़बर कर देंगे जब हाथी भूल जाते हैं तो फोन भूलना कौनसी बड़ी बात जब मैं महावथ था तो मैं भी पीने के बाद कहीं भी सो जाता था और अपने हाथी को भूल जाता था चलो नजोए मैंने कहा ना तुम जा मुझे यह कुछ काम है काम कल भी तो हो जाएगा ना लेट्स गो फॉर ड्राइब कमान चलो तुमको भी पीनी है नहीं मैं चलता हूं चलो चलता हूं भाई ओके इतने रात को फोन हलो शीनू क्या बात है कब कहां से किस बात के लिए अहां मैं अभी आता हूं क्या हुआ कोई प्राब्लम अब एको पोलीस ने स्मंगलिंग के जुर्में गरफ्तार कर लिया है भगवान फिर सेक नहीं मुसीबत का है वो उसे अंदर रखा है क्या स्मंगलिंग के असने हाती का गोबर उसे फसाया गया उसे जमानत नहीं मिलने वाली जब केस करने जा रहे थे तो समझाया था अगर मान लेते तो आज ऐसा नहीं होता अंदर चल कर देखते हैं मैं चुप हो इसका मतलब ये लोग मेरे सर पे नागिन डांस करेंगे क्यो भाई तुम्हे क्या लगता है कि तुम लोग रोट पर से गोबर उठा लोगे और पुलिस से बच जाओगे अगर कोई मालिक से बिना पूछे उसका समान ले जाता है तो पुलिस की भासा में उसे स्मागलिंग कहा जाता है क्या तुमने गोबर उठाने से पहले हाथी के मालिक से गोबर उठाने की परमिशन ली थी मालिक मुझे बचा लो मालिक थोड़ा इंतिसार करो याद रखो, एनवार्वेंट बोर्ड ने कंप्लेंड किया है सर, हाथी जब रोड पर चलता है तो अपना गोबर भी रोड पर ही करेगा ना तो क्या आप हाथी को भी गरफतार कर लेंगे अगर तुम मुझे कानून सिखाओगे तो अंदर कर दूँगा, समझे जोई, यह उनकी भाषा बोल रहा है, पुछ कहने की जरुरत नहीं है यह कोई क्रिमिनल तो नहीं है, सर, इसको जमनत दे दीजिये ना क्यूँ? मैं महा से मिलना चाहता हूँ मुझ बंद रख पार्टी वालों के कहने पर ही यह केस हुआ है तुम पार्टी वालों से माफी मांग लो, केस खतम हो जाएगा मेरे कुता भी उससे माफी नहीं मांगेगा आपका मन है तो आप उसे कोट ले जाएगे मैं वहाँ से जमानत करवा लूँगा, चलो वकिलिए यहां से चलो चलते हैं मालिक मुझे भी साथ लेते चलो मालिक, ले चलो ना भाई तुम चिंता मत करो जोई भाई सब समभाल लेंगे, चल जा बैं, क्या समभाल लेंगा तुम लोगों के साथ जूडने के करण मेरी सिंदगी भी आदी के गोवर की तरह हो गाई है अगर ऐसा हो सका तो मैं तुम्हारी माँ को यहीं तुम से मिला दूगा बात हो गई क्या, अब चाल निकल यहां से, निकल निकल अरे भाबरे, तुम भी जा रहे हो यह लोग कानून की नहीं पार्टी की बात मानते है पता होता इतना कोट जाना पड़ेगा, तो मैं भी वकील की बढ़ाई कर लेता तुम देखती जाओ, क्या हाल करता हूं इनका, एक बार इन सब को जरा कोट में आने दो उनकी फोन रिकार्डिंग और उनकी बयान से, देखो मैं उनके साथ किस तरह से खेल खेलता हूं वकील, आजा शिरू, नानी दादी याद आ जाएगी उनको, समझते क्या अपने को, बस देखते जाओ जोई भाई वकील की जाने के लिए कोई गाड़ी नहीं है आरे, जाने दो, आभी तो मुझा खुदी डर लग रहा है, क्या मुसीबेद है आ जा आराम से आवाज मत करना चलो चलो आजो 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 चलो चलो आज़ो अच्छे लग रही हो ना सुंदरी तुम बहत सुंदर हो तुम सिर्फ मेरे लिए हो अच्छा, वो लोग रुमांस में खोई वे हैं, उसका हम लोग वाइदा उटाएंगे तुम वहाँ से चलो, इधार, तुझा चला हैंसे फोटो मतिलो, फोटो मतिलो, पाटी हम दोनों को सस्पेंड कर देगी मुझे एक फोटो लेने दो, तुम इन कपड़ों में एकदम फिल्म के हीरो जैसे लग रहे हो, मैं एक फोटो लेने जा रही हूँ इधर को हीडन कैमरा तो नहीं लगा है ना तुम्हें मुझ पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है ना जानू, मैं तो डाउट किलियर कर रहा था अरे हम जो कर रहे हैं वो सीक्रेट है ना किसी को पता नहीं चलना चाहिए वादा करो, तुम आज की रात कभी नहीं भूलोगे इस साल बेटी की पढ़ाई खत्म हो रही है फेर उसकी शादी करा दूगी किस से? मेरी बेटी की तुम्हारे बेटे से? और किस से? अगर तुम अपना वादा भूले मेरा दूसरा रूप देखोगे जो अब तक नहीं देखा तुमने तुम जैसा चाहती हो, वैसा ही होगा जब हम लोग रिष्टेदार हो जाएंगे तब हम लोग ऐसे ही फैंसी कपड़े पहन के एक साथ खेला करेंगे ठीक है ना? यह तो ऐसा यह जैसे ओबामा ने भी लादेन के साथ किया था इससे कैसे खोलो कि खुवाना पड़ेगा वो अरे खुल गया खुल गया मेरी बेटी ने एक नई फोटो फेस्बुक पे डाली है मैं तुम्हें दिखाती हूँ दिखाओ ना मुझे फोटो दिखाओ ना वो दिखो वादमी और तो अली नाटी पहना है यह जो अलो भाई सब कुछ ठीक चल रहा है आज यह कमिना जाल में पास जाएगा अमेरिका से तुम्हारा बेटा भी फोटो लाइक करेगा फोटो तो दिखाओ रहा है चलो उसको निकल दी पकड़ना होगा अब हम क्या करें अब में कहां जाओ अरे भाड़ जाओ जहां जाना जाओ तुम तो बदल गए इधर से आएगा वो इधर से आएगा मुझे पक्का पता है जानते हो मैं कौन हूँ जाओ यहां से नहीं तो तुम कर क्या लोगे नाइटी तो बहुत अच्छी है उसने तुम्हें प्रेगनेंट कर दिया क्या पोली स्टेशन लेकर चलो इसे नेता बनकर इतना घटिया काम करता है पूरे त्रिशूर में सबको पता चलना चाहिए प् केसी सर मुझे माफ कीजिएगा बाहर आपके लिए बहुत खत्रा था इसलिए लोक अप में रखना पड़ा अरे कपड़ा दो बदलने के लिए अरे केसी सर आपके लिए जान हजरे लूंगी क्या चीज है पहन लीजिए और आराम से पहनिए आपको कोई खत्रा नहीं है बात को दबाना होगा अरे एलेक्शन भी सर पर है तुम समझ रहो ने मेडिया तक ये बात नहीं पहुंचने चाहिए अब तुम्हें ही कुछ करना पड़ेगा आप चिंता मत कीजिए सर अगर मेरी फोटो छप गई तो मेरा करियर खत्म हो जाएगा अरे केसी सर आप किसी ब मुझे माफ कर दो भगवाल मुझे माफ कर दो नहीं करूंगा एक बार माफ कर दो दुबारा नहीं करूंगा इने सिधा पार्टी ओफिस लेकर जाओ अच्छा है अब भगवाल का यही काम रह गया है कि बलतकारियों को बचाते रहें एक भी न्यूस बाहर आने वाली नहीं है चाहे जितनी कोशिच कर लो कुछ नहीं होने वाला किसी कोई भीगी बिल्ली नहीं है बहुत पावर है तुम जाओ मैं तुम्हें फोन करूँगा अरे इतने कम पैसे दिये तुम जो न्यूस लेकर आया हो वो कोई बहुत बड़ी न्यूस तो है नहीं हमें कुछ अलग तरह के न्यूस चाहिए जाओ तुम मैं फोन करूँगा किसी को पताना चले जाओ ठीक हमें दो दिनों बाद सारे सबूत लेकर कोट में पेश करनी के लिए कहा गया है क्या हुआ जॉय भाई है उन सब के कोई जरुवत नहीं है उन लोगों के पास बहुत पैसा और पावर है शिनू दादा जी ने जो पैसे भेजे थे उन में से अब कितने बचे हैं क्या कामे जॉय भाई जिस खरगोश के सोने का इंतजार है वो नहीं सोगा कच्वे के पास ये लाज चांस है मैं एक एहम फैसला करने जा रहा हूँ इसके लवा हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है मैंने अभी अगर कुछ नहीं किया तो हम किसी को मूँ दिखाने लायक नहीं रहेंगे ये बात दिमाग में रख लो क्या जॉय भाई बताऊंगा तो मैं थ्रिसूर में अनिश्चित कालीन हड़ताल हे बगवान कोई समस्या नहीं होने दिना लाओ मैं चिपकाता हूँ अब ये खेल राजनितिक रंग ले चुका है देखते हैं आगे-आगे क्या होता है ये चिपा क्यों यह रहे हैं जॉय भाई पोस्टर चिपका दिया है क्या ये पोस्टर देखकर कल लोग हड़ताल के समर्थन में आएंगे थोड़ा टेंशन हो रहा है ये हमारा पहला कदम है अब हमें ये करना है कि निउस के माध्यम से बाद चारों तरफ फैल जाए यह होगा कैसे? वो हमारा दूसरा पोइंट है यहां क्या हो रहा है? अरे सर लवेन आपको पता नहीं क्या कल हड़ताल है कल राज पूलिस ने केसी मैथ्यूस को अरत के साथ रहे हाथों पकड़ा है ऐसे लोग राजनीती में आगे तो फिर घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा हाँ, सही बोली हेलो, मैं नहीं आप आऊंगी कल सुबह से हड़ताल है मैं घर जा रही हूँ चलो ऐसे काम करने में सूसू करने का भी टाइम नहीं मिलता है अब देखते रहो काम कैसे होता बस सुबह तक का इंतिजार करो बेटा मिल गया, मिल गया काफी खर्च करके ये टेप लेकर आया हूँ अब ये टेप किसी भी चैनल वाले को नहीं मिलेगा अरे सुनो, इसे हम पार्टी के लॉकर में सेफ रखेंगे इधर दो, ये कोई आवर्ट जितने वाला वीडियो है तुम और तुम्हारा ये टेप ये लड़के, ये बताओ कहीं वो लोग इस वीडियो को यूट्यूब पर तो नहीं डाल देंगे यूट्यूब? ये कैसे ट्यूब है? अरे, तुम्हें तो पता है न, यूट्यूब? ये इश्वर, यूट्यूब पर? हाँ, तब तो अमेरिका में मेरा बेटा भी देख लेगा केसी, अब ये बात तो तुम्हें उस औरत के घर जाने से पहले सोचना चाहिए था ग्रियम मंत्राले तक ये बात पहुँच जाएगी क्या? ये लो, कर लो बात, मेरा मुह मत खुलो केसी, नाइटी का अंड की बात तो पहुचेगी अगर ये बात पेपर में छग गई तो बहतर होगा, तुम फासी से लटा कर मर जाओ अरे, पेपर भी आ गया, पहले मैं देखूँगा देखो कहीं बात छपी तो नहीं अरे, मुझे देखने देखने दो, फ्रंट पेज भी छपाया नाम नहीं है, रुकुम लटी हो फ्रंट पेज पर तो नहीं है, इस मुह नहीं है, दिखाओ हाँ, देखे, इस पर भी नहीं है हर्ताल, नोटिस, जड़ा देखिए तो अरे, केपी एसी, ये क्या बला है भाई, इसमें तो तुम्हारी फोटो छपी है, ये किस ने किया है, तुम पार्टी का बढ़वारा करना चाते हो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, हे भगवान, ये खबर अब मेरी फैमली तक पहुंच जाएगी केसी, तुम मेर बनने की लालज में मत पड़ो, उससे तो अच्छा ये होगा, कि शहर छोड़ कर चले जाओ, पार्टी के लिए भी सही रहेगा जिसूर के प्यारे नगरवासियों, जहांके हमारे मान निता, केसी मैध्यूस सर को, पुलिस ने जूटे केस में गिरफ़तार कर दिया है, और इसमें वीडिया भी उन्हें बदनाम कर रही है, इन सब संगटनों के विरोध में, केपी एसी पार्टी ने हड़दाल दोशित क है, आप लोगों से हमिनोद है कि इस हड़दाल को सफल मनाए, हमारी सहाइदा कीजिए, हम इसके लिए आपका तहे दिल से शुक्न गुजार रहे हैं, हाँ बोलो, क्या, आज हड़दाल में लोग बढ़ चड़ के हमारा साथ दे रहा है, हाँ उनको बता दो, हाँ, ओके, ओ रोड पर एक भी आदमी नहीं है, आप समझ में आ कि केसी के सपोर्ट में कितनी पबलिक खड़ी है, इस केस में मैं आपका साथ देने वाला नहीं हूँ, हमारा भी कोई इमान है, अरे सुनो भाई, ये कहीं भी जाए, छुप नहीं पाएगा, सोशल मीडिया का समाना है, ये जाएगा, बैट जाओ, तो सटेंडे से मारूँगा, चलो, ये जाएगा, ये जाएगा, हमारा मकसद सफल हो गया, अईयपन भाई और बाखी लोगों को जल्दी बेल मिल जाएगी, इसमें किसी वकिल की भी ज़रूत नहीं पड़ी, क्योंकि हड़ताल जो थी ना, यहां त करूँगा, उसकी बोटी-बोटी काट डालूगा, बेवकूफों की तरह बात मत करो केसी, ओलूर का ये छोटा सा केस अदालत में बिना किसी गवाह के साबित नहीं हो पाएगा, जाओ घर जाके आराम से साबून लगा के नहाओ, और सुनो, हम उसे कानूनी तरीके से जाहे जहां भी छपाओ, उसे निकल नहीं पड़ेगा, जाओ कल कोट में मिलते हैं, केसी, उसका नेता चाहे किसी भी मान में छपाओ, वो ज्यादा देड छिपकर नहीं रह पाएगा, समझ गए ना? यह सबूत है, जिससे साबीत होता है, कि यह सभी गुंडे पार्टी वालों ने भेजे थे, मेरे क्लाइंट जॉइ थोकल करन पे हमला करने के बाद इन गुंडों को पार्टी से निकाल दिया गया था, यह पार्टी रजिस्टर की कॉपी है, योर ओनर, गल इस केस में बहुत इंट्रेस्टिंग डेवलेपमेंट होई है, जो इस पेपर में लिखी हुई है, प्लीज सीदिस योर आनर, अच्छा, वही है, इसे कल ही देख चुका हूँ, केसी और उस औरत के सिल्चने में हर्ताल, इस जोटी हर्ताल के पीछे, किसी और का नहीं, बलकि जॉय का हाथ था, इस तरह से चुप रहने से कुछ नहीं होगा, मिश्टर जॉय, हमें त्रिसूर के प्रिंटिंग प्रेस से तुम्हारा भेजा गया वोई इमेल मिला है, जिसमें इस नोटिस की सौट कॉपी है, इतना ही नहीं, कल ओलोर पुलिस ने जितने लोगों को गरफतार किया, उसमें नहीं करवाय था, यह हर्ताल पूरी तरह से साफल हुई, इसमें केसी मैथ्यू का कोई सपोर्ट नहीं था, जो औरत के चकर में कई छिपा था, हाँ, यह हर्ताल मेरे ही आदमियों ने की थी और ठीक वैसी थी, जैसे दूसरी पार्टी वाले किया करते हैं, रोज रोज यह बिना किसी काम के हर्ताल की घोश्रा कर देते हैं, यह नहीं सोचते कि रोज जो मजदूरी करके अपना पेट पालता है, उसका क्या होगा, तुम्हें इसके लिए बड़ी बड़ी बातें करने की जरूरत नहीं है, यह सब समालने के लिए सरकारी तंत्र है, मिश्टर जोई, बट फॉर दर टाइम बिंग, आम जन्ता में हर्ताल के नाम पर अपना सम्मान बढ़ाने के लिए, खुद मिश्टर जोई ने थमकी दी थी, यह कोट में सावित हो चुका है, और यह हर्ताल करवा के मिश्टर जोई ने जो अपरात किया है, उसके लिए कम से कम इने तीन साल की सजा दी जानी चाहिए, जिससे आगे चल कर कोई इस तरह की गलती करने की कोशिश न करे, इस तरह के लोग हमारे देश और समाच के लिए खत्रा है, इन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, एस वार कैप एक्ट, इस कड़गरे में खड़े जायत हकोल करन को, मैं जानून के अनुसार बहुत बड़ा अपराध है, इसलिए कोर्ट जॉय तोकल करन को, पुलिस कस्टडी में आगे की पूशताज के लिए भेजने का हुकम सुनाती है, हमें नेलसन मंडेला जैसे लोगों का शुक्र गुजार होना चाहिए, जेल में आने के बाद ये बात मेरी समझ में आ रही है, लोगों की आजादी के लिए वो च्छे फुट की जेल में रहे हैं, हम तुम्हारी बेल कराने की कोशिश कर रहे हैं, पर हो नहीं रहे, अभी तक नहीं हुई, अगर ऐसी बात करोगी तो मैं तुम्हें तलाग दे दूँगा, हाँ, क्या हुआ वखिल, कोई उमीद बनी? जमानत नहीं मिल सकती, क्यूंकि अब तुम्हारा केस यहां से भी और में शिप्ट हो गया है, ये भेरु का जेल यहां से अच्छा है, मास्टर जी, आप भी तो कई बार हर्ताल में शामिल थे ना, उफ, पूरे तीन साल, बहुर हो जाओगे न, शिनू, ए, तु ऐसे रो क्यों रहा है, सब कुछ पॉजटिव होगा, तु यहां से जाने के बाद शान्ती से विचार करना, तुझे कोई डिस्टक परने नहीं आएगा, बाहर आऊँगा तो पन्यालन अगरबत्ती से भी बड़ा आइडिया लेकर आऊँगा, तु इंतिसार करना, और हिम्मत रखना, दुख तो मुझे मास्टर जी के लिए पुरा है, इतने साल का आपका अनुभव, और फिर भी आप मेरे लिए कुछ भी करने में काम्याब नहीं हो पाए, मुझे अब जेल मेरे नहोगा, जो है, तुमने जो कुछ भी किया, वो बिलकुल गलत था, यह ब अलो ठीक है, मान लिया कि सारी ताकत उनकी तरफ है, पर उनके खिलाफ अकर हम कड़ी आवाज उठाएंगे तो हमें जीत जरूर मिलेगी, मैं उनके खिलाफ आवाज उठाने जा रहा हूँ, उसमें तुम्हें मेरा साथ देना होगा, जब तक तुम्हें नयाई नहीं मिल ज करूंगा, मैं नयाई के लिए तुम्हारे साथ हूँ, बेचारा, इसके लिए कुछ खाने का इंतिजाम कर दे क्या, अब है, यह पूरी तरह से भूख अड़ताल है, आच्छा, क्या सारे लोग अन्ना हजारे की ही तरह इंके हड़ताल को समर्थन करेंगे, ऐसा चाहे हो या ना हो, मगर हम लोगों से उसके लिए जितना हो पाएगा, हम उतना जरूर करेंगे, इस हरताल का मकसद, केसी ने जो दुष्टता की है उसका परदाफाश करना है, जाय ने बिल्कुल सही किया है, वो कहता था कि उसका लक्ष सिर्थ रिसूर केरला या इंडिया नहीं है, अरे भाई, मुझे इस बात का गर्व है कि जोए का पहला बिजनेस पार्टनर मैं था, जाय हमारा बच्चा है, हमारा, सर आप ये क्या कह रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, मास्टर के बारे में तुम्हें नहीं पता क्या, जैसे जैसे दिन बीतेंगे, बात फैल जाएगी, जिसका रिजल्ट ये होगा, हम चुनाओ हार जाएंगे, फंड्स भी नहीं मिलेंगे, सफलता हासिल करनी के लिए, कभी-कभी असफलता का मूद देखना पड़ता है, हमें ये काम करना ही होगा, हम चाहें या फिर ना चाहें, एक बात सुन लो, मास्टर के उपवास की वज़े से, के एफसी वाले ये सोच रहें कि वो चुनाओ जीत जाएंगे, उन्हें जटका देनी के लिए एक आइडिया है, हम एक ऐसा ट्रम कार्ड खेलेंगे, जिसके बारे में उन्होंने कभी सपने में नहीं सोचाओगा, होश्यार हो, इस अर्टाल को रोकने के लिए तुम क्या चाहते हो? मुझे भी पता है बाहर क्या चल रहा है, इस बिजनस में मुझे क्या मिलेगा? तुम्हारा बैंक लोन पार्टी चुकाएगी, पुन्यालन अगर बत्ती के लिए अब तुम्हें देवसन बोर्ड पर निर्भर नहीं रहना होगा, पर इसके बदले में तुम्हें आने वाले इलेक्शन में हमारी पार्टी के तरफ से लड़ना होगा, जब इलेक्शन में हमारे खिलाफ कोई खड़ा ही नहीं होगा, तो हारने का सवाली नहीं है, एक तीर से दो शिकार, तुम्हारी समस्या भी खत्म, और हम सब का ये सिर्दर्द भी, एक बार अच्छी तरह से सोच लो, ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं, तुम समस्दार हो, उमीद है जो भी फैसला लोगे सोच समझ कर लोगे, ठीक कह रहा हूँ ना? हमारे पास इसके अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं था मास्टर जी, जहर और शराब के बीच एक चुनना हो, तो हम क्या चुनेंगे मास्टर जी? कोशिश करो कि ऐसी कोई नौबत ही ना आए तुम्हारे पास. जमाना वैसे ही मास्टर जी, हमने जो बाहर गेम खेला वैसा करके, जीवन नहीं चलता, बहुत कठिना ही आती हैं. अब हमें अंदर रहके, इस खेल को खेलने का एक मौका मिला है, अगर मैं जीद गया, तो कम से कम स्टैंडिंग कमिटी का चैर्में तो बनूगा ही, हंड़िट परसंट, हमारा बिजनेस बदल जाएगा, और मेरी एनू भी खुश हो जाएगी. आज के जमाने के तुम लड़कों की, राजनीती मेरी समझ से बाहर है. क्या आपको पता है कि मैंने अपनी अगरबत्ती का नाम, पुन्यालन अगरबत्ती क्यों रखा था, मास्टर जी? क्योंकि एक महान संथ का नाम है, लेकिन मैं गलत था. अब समझ में आया कि संथ कौन होते है, मास्टर जी? जो मुश्किल में आपका साथ दे, जो बुरे समय में ध्रिड़ता से आपके साथ खड़े रहें, वही असली संथ हैं. आप उनी में से एक है, मास्टर जी? और आपने एबाद सिद्ध कर दी. चलता हूँ, मास्टर जी. कल मेरा नॉमिनेशन है. अगर जीत गया, तो दो तीन सालों में ही त्रिशूर की शकल बदल दूगा. ये मेरा आपसे वादा है, मास्टर जी. बचारा, बहुत शराप पीता था. देखो, कैसे फुगाओ आए है. मेरा आए है, मेरा आए है, मेरा आए है. आए है, मेरा आए है. आज पुन्याला अगरबत्ती तरक्की कर रही है, तो इसके पीछे बहुत बड़ा हाथ है केसी मैथ्यूस का. उनकी पुन्यतिती के अउसर पर आज हम व्रिक्षा रोपन का काम करेंगे. यही सची शद्धान जली होगी. पुन्याला अगरबत्ती अगर इसको स्पांसर करेगी तो इसे मैं अपना परम सौभाग्य समझूगा. आशन भोलकर अपनी अगरबत्ती का एड़ करने लगा. केसी सर के लिए हमने एक भी हड़तल नहीं की. यह मुझसे बरदाश्ट नहीं हो पा रहा, यह कैसा न्याय है, इससे केसी सर के आत्मा को कभी शांती नहीं मिलेगी. मुझे तो जॉय बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है. अभी उसे पौधा लगाने दो, अगले एलेक्शन में हम सब उसे उखाड देंगे. बड़ा आया काम करने वाला. भाई, तुम लोग अपना मुझ बंद नहीं रख सकते क्या? देखते नहीं हो, जॉय भाई कुछ बोल रहे हैं. जॉय भाई कहा तुम नहीं? अरे, तुम पार्टी की वकिलों, तुम ऐसे नहीं बुलना चाहिए. कार्यों को पूरा करने के लिए, मैं अपनी जी जान लगा दूँगा. ए! पुन्यालन, लगता है इस हाथी का नाम रखा है, पुन्यालन. अरे, यार, तुझे पता है ना, ये लोग हाथी के गोबर से अगरबत्ती बनाते हैं. अर्च्छे. अरे, तुम किन्ता क्यों कर रहे हो? चीनू, दोपहर के प्रेयर के लिए स्टॉक तयार हो गया है, ना. पूरा स्टॉक तयार हो गया है, नुदीदी. अरे, ये तो अपना बेबी मैजिस्ट्रेट है, ना, देखो तो, चलो आओ, मिलते हैं, कोट नी पहना है ना, इसलिए, जद सहाब, इस हुलिये में तुनको पहचानी नी पाया, हमें आपने पहचाना सर, तुम सब को कैसे भूल सकता हूं, कैसा चल रहा है धंदा, पुन्य आज हराल में दो बार गोबर लोड होना चाहिए, मैं कुछ भी करूं, तुझे क्या मतलाब, सर, अपने साबू होगरे के बारे में नहीं पुछा, जूते साफ कर रहा होगा, अब तो वो हमारे साथ ही रहता है, अरे, जड़ा उधर तो देखो, पहदे लगाए जा रहे है, जब हमारे मालिक का अच्छा समय आएगा ना, तो हम लोगों का भी भला हो जाएगा, मालिक ने वह वादा किया है, उस लड़के ने तो चौका दिया, जोई भाई, हाँ, फापन और उसके आदमी बहुत गुस्सेम है, कुछ गडबर ना कर दे, आरे तो करने दोना क्या प्रॉबलम है, अच्छा ये बता शीनू, हमारे नेता और फिल्म स्टार बोड़ापे में भी जवान रहते हैं, तुझे पता है इनके जवान बने रहने क सीक्रेट क्या है, वैसे हैं तो खुद पर खर्च करके जवान बने रह सकते हो, ऐसा नहीं है बेवकूफ, वो लोग जिस तरह से रोज 34 स्विकार करते हैं, वो सीक्रेट है, अगर वो कुछ करेंगे, तो वो हमारे लिए फायदे मंदी होगा, जोई भाई, हर कोई आपकी त देखना तू, जिस दिन ऐसा होगा, उस दिन में खुशी से मर जाऊंगा, देख हमारा पुन्यालन कितना स्मार्ट लिखड़ा है, अब तो ये कम्प्लीट पॉजिटिव दिख रहा है, झाल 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 झाल